अगर तुम में हिम्मत हो कि हजार लोग तुमारे पीछी खड़े हो तो तुम सिर्फ एक ही जंग जीत पाओगे अगर हजार लोगों ने हिम्मत जुटा ले कि तुम उनके सामने खड़े हो तो पुरे दुनिया जीत जाओगे केजिएफ भी मिल गया और वो भी बैदा होगे केजिएफ चैप्टर टू रिलीस से पहले ही सुपर हिट फिल्म कैसे बन गई और इस फिल्म की कहानी क्या है बाहु बली और 2.0 का रिकार्ट कैसे तोड़ने जा रही है मैं आपका स्वागत करता हूँ बॉले गराथ के फिल्मी गलियारे में 2018 के दिसंबर में एक फिल्म आई इसका फुल फॉर्म हुआ कोलार गोल्ड फिल्स करनट सिनेमा इतिहाद की सबसे सफल फिल्म आल टाइम वर्ड वाइट कलेक्शन 250 करोन के पार हिंदी में डब होकर रिलीज होने वाली फिल्मों में बाहवली फ्रेंचाइजी और 2.2 के बाद तीसरी सब ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म इंट्रेस्टिंग बात ये है कि ये सारी अचीब में कहानी के एक टुड़े को मिली है आधी कहानी अभी आना बांकी जिस फिल्म में बची हुई कहानी दिखाई जाएगी उसका नाम होगा KGF चैप्टर 2 KGF के पहले हिस्से में हमें कोलार गोल्ड फिल्ड्स ने अपना एक छत राज कायम करने वाले गरुणा की कहानी दिखाई गई गरुणा सोने के इस खान का मालिक था और यहां काम करने वाले लोगों पर बहुत अत्याचार करता था रौकी याने की राजा क्रिशा प्याप बैर एक गरीब घर का बच्चा जिसकी माँ पैसे की कमी से इलाज ना मिल पाने की कारण मर गई लेकिन उसने मरते समय अपने बेटे से बचन लिया कि वो बड़ा होकर बहुत ताकत और पैसा कमाएगा रौकी इनी चीजों की तलास में मुंबई आया और जल्द ही रौकी भाई नाम का एक डौन बन गया उसका बड़ा होता नाम देखकर कोलार खान को हंतियाने के लालची लोग उसे गवरा को मारने के लिए शुपारी देते पहली बारे में फैल होने के बाद रौकी गवरा को उसके गढ़ में यानि खान में ही मारने का प्लान मनाता है और मार भी देता है पहली फील्म यहीं खत्म हो गई अधीरा गर्वडा का चाचा है सोने की खान के मालिक शूर वर्धन ने अधीरा को नजर अंदाज कर अपनी विमारी के बाद खान को सम्हालने की जिम्मेदारी गर्वडा को सौंप देता है इस बास से अधिरा नवास, फिल्म के पहले हिस्से में अधिरा का कई जगा जिक्र आता है, जिसमें उसे बहुत ताकतवर और कूर बताया जाता है, रौकी के हाथों गरवा की हत्या के बाद अब अधिरा की नजर भी खान पर है, दूसरी और रौकी भी उस खान पर अपना जा चाहता है। इससे उसे बहुत सारा पैसा मिलेगा और ये सब तब संभव हो पाएगा जब उसके पास पाकत होगी। मतलब वो अपनी मा को दिये हुए बचन को पूरा करने के लिए ये सब कर रहा है। फिल्म के दूसरे हिस्से में देखनी को मिलेगा। लेकिन यहां मेल लड़ाई अधीरा और रॉकी के बीच है। इस फिल्म में कन्नट फिल्मों के सुपरस्टार यस अपने रॉकी के किरदार को आगे बहाएंगी। और कहा जा रहा है कि ये फिल्म बाह बली और 2.0 से भी ना हम का भादी गया था। अश पोलिस वाले क्यों मारा लें। जिसी को मारा तो पोलिस डोड़ेगा। पोलिस वाले कोई मारा तो तूमारे जैसा डॉग डोबडेगा। तेरी मार्ग मिल गया रेसारा। ये एएएए वो नहीं मेरा बेटा कहा है। तुमारा बेटा ओई अश के सामने ही है। कुदरत का करिश्मात देखो उस रात दो गटाए होई केजियत भी दिल गया है और वो भी देखा हो गया टुदरत का किए हो गया है काल काव करने भी नाज पहा काल आ गया वो क्या इतना बड़ा गैंग्स्टर था गैंग लेकर आने वाले होते हैं गैंग्स्टर वो अकेला आता था मॉन्स्टर फैस के बीच सुपरस्टार यस की फिल्म केजेब की दूसरे पार्ट को देखने का उस्साह बरकरार फिल्म में यस के किरदार रौकी को दर्सकों के दौरा खुब पसंद किया गया था और इस फिल्म में उनका एक डैलाक सबसे बड़ा योधा मा होती आज भी लोगों की जुवान पर रहता है हाल ही में यस ने एक इंटर्वी के दौरान फिल्म केजेब 2 के बारे में कई खुलासे किये फैन स्रीज के अगले चैप्टर के खुलने का इंतजार कर रहे हैं यस ने फिल्म केजेब 2 के बारे में बात करते हुए कहा कि ये पहले से ज़्यादा धहमाकेदार होगी उन्होंने बताया कि KGF टू बड़े पैमाने पर रिलीज होने जा रही है यदि आपने KGF 1 देखा है तो आपको इस बात का अंदाजा होगा कि ये किस तरह की फिल्म है फिल्म को देखने में KGF 1 से 5 गुना जादा मज़ा आने वाला है अगर फिल्म KGF की कहानी की बात करें तो ये एक ऐसे बच्चे की कहानी थी जो मुंबई की संकोर पर पला बढ़ा है और कॉलार की सोनी की खानों तक अपना सफर तै करता है रॉकी की मा उससे कहती है कि तू कैसे जिएगा मुझे नहीं पता लेकिन जब मौत आये तो दुनिया का सबसे ताकतवर और अमीर बनकर मरेगा तू मुवीज में बैक्ग्राउंड म्यूजिक का बहुत बढ़ा रोल होता है और ये फिल्म के टूटे वोए हिस्सों को आपस में जोडता है जैसे इस फिल्म में मा बेटे के रिस्ते वाले सिंस में आप किवल बैक्ग्राउंड थीम पर से ही इमोशनल हो जाते हैं कई जगा भौन की सिमेट्रोग्राफी देखते ही बनती है माइनिंग वाले और पचास से असी के दसक वाले सेट्स भी विसालकाय और अच्छे हैं केजिया फोन में ज़्यादा तर वान लाइन डाइलाक यूज किये गए हैं जैसे सोने के गुल्लक को चिलर बटोडने के लिए नहीं रखा जाता हाथ में मचली लेकर मगरमच को खिलाने जा रहे हैं लेकिन मगरमच को मचली नहीं हाथ पसंद है इतिहास जल्दवाजी में नहीं रचा जा सकते लेकिन आप प्लानिंग करके ब्लूप्रिंट बना कर भी इतिहास नहीं बना सकते इसी प्रकार के संबाद आपको केजियव 2 में भी देखने को मिलेगा मूवी में अनन्द बक्सी के गीत का एक नया वर्जन डाला गया है गली गली में फिरता है तू क्यों बनके बन जारा इसी तरह का गाना इस बार भी डाला जा रहा है अगर फिल्म को गाउर से देखें तो फिल्म में मावाला इमोशन भी है रोमांस वाला भी गरीबी वाला भी और मजबूरी वाला भी लेकिन इस बार केजियव 2 में एक्षन पर सबसे ज़्यादा जोड़ दिया गया है खास करके क्लाइमेक्स सीन में जहां पर संजय दत यानि के अधीरा और रोकी के बीच लड़ाई होती केजियव 2 में जो यस किरदार निभा रहे हैं वो एक गैंग्स्टर के रियल जीवन से प्रभावित है गैंग्स्टर राउडी थंगम के जीवन से लिया गया है जिसका 1977 में पुलिस ने इंकाउंटर कर दिया था लेकिन केजियव के डारेक्टर परसांत नील ने अपने एक इंटर्विव में इसे इंकार कर दिया था प्रंत केजियप के पोस्टर में दावा किया गया था कि केजियप एक सची कहाने प्राधारी था उस समय की मीडिया रिपोर्ट के अनुसार थंगम को खुख्यात चंदन तसकर के बाद दूसरे अस्थान पर माना जाता था और उसे बिरप्पन जूनियर करार दिया गया था थंगम को अस्थानिय लोगों का समर्था मिलता था क्योंकि वो बिरप्पन की तरह एक रॉविन हुट के रूप में जाना जाता था जब थंगम की मृत्ति हुई तो वो केवल 25 वर्स का था केजियप के पहले हिस्से में हमें कोलार गोल्ड फिल्ड्स में अपना एक छतर राज कायम करने वाले गरुणा की कहानी दिखाई गई गरुणा सोने के इस खान का मालिक था और यहां काम करने वाले लोगों पर बहुत अत्याचार करता रौकी यानि की राजा किशप प्याबैर एक गरीब घर का बच्चा जिसकी माँ पैसे की कमी से इलाज ना मिल पाने के कारण मर गई थी लेकिन उसमें मरते समय अपने बेटे से बचान लिया था रौकी गरौणा को उसके गर्ण में यानि खान में ही मारने का प्लान मनाता है और मार भी देता है पहली फिल्म यहीं खत्म हो गई अधिरा गरौणा का चाचा है शोने की खान के मालिक शूर वर्धन ने अधिरा को नजर अंदाज कर अपनी बिमारी के बाद खान को सम्हाले क के जिम्मेदारी करुणा को सौप देता है इस बात से अधिरा नारास्त फिल्म के पहले हिस्से में अधिरा का कई जगा जिक्र आता है जिसमें उसे बहुत ताकत वर और कुरूर बताया जाता है रौकी के हाथों करुणा की हप्टा के बाद अब अधिरा की नजर भी खान पर दूसरी और रौकी भी उस खान पर अपना कबजा चाहता है। इससे उसे बहुत सारा पैसा मिलेगा और ये सब तब संभव हो पाएगा जब उसके पास ताकत होगी। मतलब वो अपनी मा को दिये हुए बचन को पूरा करने के लिए ये सब कर रहा है। सारी टसल उस खान को ल होजती है। ये हमें फिल्म के दूसरे हिस्से में देखने को मिलेगा। लेकिन यहां में लड़ाई अधीरा और रौकी के बीच है। केजिएफ 2 में रीना के करेक्टर पर भी फोकस किया गया है। केजिएफ 2 रिलीज भी नहीं हुई और केजिएफ 3 की चर्चा होने लगी है। तीन सो रुपे लेकर घर से भागने वाला लड़का कैसे देने जा रहा है बाहु बली को टकर। यश का असली नाम क्या है। नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है गरिमा तोमर आपका दिल से स्वा केजिएफ 3 की तरफ इशारा किया है। जी हाँ बनाने का विचार कर लिया है। और उनके इस रिपलाई से ये भी साफ हो गया है कि केजिएफ 3 में रॉकी के फादर की स्टोरी दिखाई जाएगी। केजिएफ स्टार यश कननट फिल्म इंडस्ट्री के सूपर स्टार है। केजिएफ चैप्टर फर्स्ट की सफलता के बाद यश ने दुनिया भर के लोगों को अपनी और आकरशित किया। ये एक्टर बॉलिवुड के हीरोस तक पर भारी पड़ गया। फैन्स अब बेसब कि वो मात्र 300 रूपिय लेकर घर से भागे थे। रॉकिंग यश ने इंटर्व्यू के दौरान बताया। मैं अपने घर से भाग गया। जब मैं बैंगलूर आया। तो जैसे ही वहाँ पहुचा मैं डर गया। इतना बड़ा डराने वाला शहर। लेकिन मैं हमेशा से आत्म के रूप में अपनी किस्मत आजमाने के लिए स्वतंत्र था। लेकिन उसके बाद अगर ये नहीं हुआ तो मुझे वही करना पड़ेगा जो वो कहें। उन्होंने आगे खुलासा किया कि उन्होंने सोचा था मैं वापस आऊंगा। मैंने थेटर करना शुरू कर दिया, को कोई सोभाग्य से मुझे थेटर करने के लिए ले गया। मुझे इसके बारे में कुछ भी पता नहीं था। मैंने बैक्स्टेज पैसे बनाना शुरू किया, चाय से लेकर पूरा सब कुछ। शुरू में मैंने कननट फिल्म इंडस्ट्री में प्रवेश करने के लिए एक ड आ देते हैं, इसमें क्या टेंशन लेने की बात है। यश का असली नाम है नवीन कुमार। वेल अभी तक तो दर्शक के जीएफ 2 देखने के लिए एक्साइटेड थे लेकिन इस खबर के बाद वो एक के जीएफ चैप्टर 3 के लिए और भी जादा एकसाइटेड हो गए है अब तो शायद ओडियंस यही चाहेगी कि हमें दोनों पार्ट एक साथ ही देखने को मिल जाएं। लेकिन वक्त तो लगेगा, अभी तो सिर्फ उन्होंने एक स्टेटमेंट दी है कि हां के जीएफ 3 बनेगी ज़रूर। 1990 दशक के दोरान भारती अर्थ विवस्ता को हिला कर रख दिया था। अभिशेक बच्चन के करियर की सबसे दमदार फिल्म की बात की जाए तो वो गुरू होगी। और ठीक इस बार भी अभिशेक अपने गुरू वाली भूमिका में ही दिखाई देंगे। तो ऐसे में इस इस फिल्म पर सब की नजर बनी हुई है। तो दूसरी और कंणर सूपस्टार की केजीएफ ने अपने स्टार्डम को हिंदी सिनेमा में इस कदर बैठा लिया है कि फैंस केजीएफ 2 का बेसबरी से इंतजार कर रहे हैं। और इस बार तो वैसे भी पहले से जाद अदमदार एक्षन देखने को मिलने वाला है फिल्म में। यश के साथ-साथ फिल्म में इस बार श्रीनदी शेट्टी भी मुख्य भूमिका में नजर आएंगी। साथ ही संजदत फिल्म में आधीरत की भूमिका में दिखाई देंगे। जबसे संजदत का इस फिल्म से नाम जुड़ तो हिंदी सिनेमा में और भी जादा दबदबा हो गया है इस फिल्म का और यही वज़ा है कि एक बड़े पैमाने पर बनी इस बहु प्रतिक्षित फिल्म में दर्शकों को आस्चार्य जनक अनुभव देने के लिए तकनी का जबरदस्त इस्तेमाल किया गया है यानि कि यश क दामोदर नदी के पस्चिमी तर्ट पर स्थित रानिगंज कोल फिल्ड में इस्ट इंडिया कंपनी के मेसर सुमनेर और हिटली द्वारा 1774 को की गई थी और यह हम इसलिए बता रहे हैं क्योंकि केजिये फिल्म कोल फिल्ड पर ही आधारित फिल्म थी जिसकी कहानी ने लेकिन असल जिंदिगी में भी अपराद की दुनिया में कहीं ऐसे गैंस्टर्स और डोन हैं जो अपने इस खतरनाक पेशे के जरिए अरभ पती बन चुके हैं तो आज हम आपको ऐसे ही टॉप सिक्स गैंस्टर्स के बारे में बताएंगे जिसमें 1993 मुंबई बम हमले का मास्टर माइन दाउद इब्राहिम का नाम भी शामिल है दाउद का नाम इस लिस्ट में दूसरे नंबर पराता है आपको बता दें कि भारत के Most Wanted अपराधी और Underworld Dawn दाउद इब्राहिम के पास कुल 670 करोर डॉलर की संपत्ती है भारत सरकार की तरफ से इसके उपर इनाम भी घोशित किया जा जुका है अभी दाउद के पाकिस्तान के कदाची शहर में होने की खबर है फिल्हाल दाउद 63 साल के हो चुके हैं हाल ही में एक अंग्रेजी अखबार ने उनकी बुड़ापे की तस्वीर को भी जारी किया था लेकिन अमाडो केरिलो फैंटर्स 1997 में दुनिया का सबसे अमीर डॉन था जिसकी संपत्ती 25 बिलियन डॉलर आंकी गई थी अमाडो को हवा का राजा भी कहा जाता था क्योंकि ये अपना सारा ड्रग्स का व्यापार खुद के हवाई जिहाद से करता था अमाडो बड़े स्तर पर कोलंबिया के तसकरों की मदद करता था अपने बॉस की हत्या के बाद ये गैंग को सरगाना बना वहीं बताया जाता है कि प्लास्टिक सरजरी के दौरान ही इनकी मौत हो गई थी वहीं इस लिस्ट में एक और नाम आता है एंथनी सालेर नो इसको फैट टोनी के नाम से भी जाना जाता था ड्रग्स की कारूबार के कारण इसने अकूद संपत्ति बनवाई जिनेवा से तालूख रखने वाले इस शक्स को 1988 में गिरफतार कर लिया गया था और बाद में सत्तर साल कारावास की ज़द सुनाई गई 1930 में ड्रग सहीत अवेद शराब जुआ और माना तसकरी के कारूबार में अलकपोन की तूती बोलती थी इसने इस कारूबार में अकूद संपत्ति अर्जित की हालांकि उसका पैसा और सरकार से संबंध भी गिरफतार होने से रोक नहीं सके और गिरफतार होने के बाद इसका कारूबार पूरी तरह से समाफ्थ हो गया तो वही सत्तर के दशक में एक लेडी डॉन का भी काफी जलवा रहा है 70-80 के दशक में ग्रिसेला ब्लानको नामक महिला डॉन का अमेरिका के मियामी पर्राज था वो भी ड्रग के कारूबार में लिफ्ट थी और ये कोलंबिया से पूरे देश में ड्रग की सप्लाई करती थी और उस दोर में इसकी संपत्ति 80 मिलियन डॉलर की थी तो वहीं एक ऐसा भी शक्स था जो धर्ती का सबसे अमीर डॉन था एक समय में कोलंबिया का कुख्या डॉन पोबलो एसकोबार दुनिया का सबसे बड़ा अरबपती शक्स था इसकी कुल संपत्ति 3,000 करोड डोलर के करीब थी पोबलो एसकोबार को कोकीन की दुनिया का सबसे बड़ा बात्षा माना जाता है अपने दौर में पोबलो दुनिया की करीब 80 फिस्दी कोकीन अकेले सप्लाई करता था दिसंबर 1993 में पोबलो की पुलिस एनकाउंटर में हत्या हो गई थी तो अब देखना exciting रहेगा कि KGF chapter 2 में क्या इन सभी किरदारों से inspired होकर कोई किरदार रखा जाएगा वही दो-दो बड़ी-बड़ी फिल्मों का clash भी होने जा रहा है अज़देवगन यश से टकराने जा रहे हैं तो क्या धमाका होने वाला हिस बार box office पर इसका सभी को वेसबरी से इंतसार रहेगा आपको क्या लगता है यश और अज़देवगन में से इस बाजी को कौन जीतेगा क्या संजदत बनने जा रहे हैं KGF chapter 2 के अधीरा संजदत की वो पांच फिल्में जिसमें उन्होंने खलनायक की भूमिका को निभा कर दी बॉलिवुड को मिसाल और वो कौन सा एक्टर है जिसे दिया जा चुका है विलन आप दा येर का अवार्ड संजदत की बात करें तो वो एक ऐसे परिवार में पैदा हुए थे जहां से अभीने करने की कला उन्हें विरासत में ही मिली थी इसकी वज़े से उनकी रूची फिल्मों के प्रती और अधिक हो गई थी और उन्होंने अपनी फिल्मों में हीरो का किरदार निभाने के साथ साथ एंटी हीरो की भी भूमिकाएं अदा की है और उनके इस किरदार को भी दर्शकों से खूब सराना हासिल हुई थी 1993 में उनकी एक फिल्म आई थी खलनायक जिसको शुभास गई ने डिरेक्ट किया था इस फिल्म में संजर दर्थ और माधुर दिक्षित की गजब की कैमेस्ट्री देखने को मिली थी इस फिल्म में कुछ अलग करने के लिए संजर दर्थ ने अपनी एक्टिंग पर तो मेहनत की ही थी साथ ही उन्होंने अपने लुक को भी बदला था इसके लिए उन्होंने कानों में बालिया पहनी, सर पे टोपी, एक आंक पर काला कपड़ा बांधा और दाड़ी मूचे भी वड़ाई और इस फिल्म में जो उन्होंने खलनायक की भूमी का निभाई वो आज भी निसाल बनी हुई है वही उनकी दूसरी फिल्म है, 1999 में आई वास्तव, जिसे महीश मांजरेकर ने डेरेक किया था और वास्तव में इस फिल्म में संजद अधिक अलग ही लुक में नजर आये इस फिल्म में उन्होंने सफेद कुर्टा पजामा और माथे पर बड़ा सा लाल तिलक लगाया और जिसे देख कर ही लोगों में फिल्म के लिए उत्सुकता काफी जादा हद तक बढ़ चुकी थी फिल्म में निभाय गए अपने किरदार से उन्होंने लोगों को इतना प्रभावित कर दिया था कि लोग उनके बोलने का तरीका उनका स्टाइल तक कॉपी करने लगे थे उनकी अगली फिल्म है 2004 में आई मुसाफिर इस फिल्म को संजर गुपता द्वारा डेरेक किया गया था इस फिल्म में संजदत ने अपने लुक को बदलने के लिए लेजर कट बियर्ड रखी थी और साथ ही साथ हाथ में सिगार और आखों पर फैंसी गॉगल्स के साथ वो नजर आये थे जिसके बाद उनके इस अंदाज को भी हर किसी ने कॉपी किया तो वही 2009 में आई उनकी फिल्म प्लान इस फिल्म को हर्देशेटी ने डेरेक किया था और इस फिल्म में संजु बाबायानी की संजदत एक बार फिर डॉन के किरदार में नजर आये थे इस फिल्म में उन्होंने अपने लुक के लिए एक लाइन वाली छोटी सी दाड़ी रखी साथ ही बालो में कलर भी किया था या फिर यूं कहीं कि उन्होंने जिस भी फिल्म में आज तक खलनायक की भूमिका निभाई है उन्होंने अपने लुक पर काफी जादा ध्यान दिया है और 2012 में आई उनकी अगनीपत को तो कौन भोल सकता है अगनीपत को करन जोहर ने डिरेक्ट किया था और ये 1990 में आई अमिताब अच्चन की फिल्म अगनीपत का रिमेक थी जिसमें रितिक रोशन प्रियंका चोपरा और संजय दत मुख्य भूमिका में नजर आये थे फिल्म में संजय बाबा ने अपने किरदार को कुछ अलग दिखाने के लिए अपने लुक्स पर बहुत महनत की थी जैसा कि हमने पहले भी कहा कि वो अपने लुक को लेकर काफी जादा महनत करते हैं उन्होंने फिल्म के लिए अपना सिर मुडवा लिया था यहां तक कि उन्होंने अपनी बोहें भी हटवा दी थी जिहां साथ ही हाथों में धे सारे बड़े बड़े टैटूज भी बनवाए थे डैनी डैन जॉंगपा ने घातक, खुदागवा, सनम बेवफा, अगनीपत, काला सोना जैसी फिल्मों में सफलतम फिल्मों में विलन का जबरदस रोल अदा किया था तो अगनीपत में भी संजदत ने निभाया जबरदस्त खलनाय का रोल जिसमें उनका जो किरदार था काचा चीना का वो हर किसी ने बेहद पसंद किया था लेकिन आपको बता दें कि एक खुशकबरी है वो आ रहे है यश्की फिल्म में जी हाँ आपने यश्की केजी अफ चैप्टर वन में फिल्म की एंडिंग में देखा होगा कि एक विलन अपनी पीट किये खड़ा है लेकिन उसका चेहरा नहीं दिखाई दे रहा है तो दोस्तो जब ये फिल्म पूरी तरह से पैन इंडिया बन ही चुकी है और एक बहुत बड़े पैमाने की फिल्म बन चुकी है तो ये एक अच्छा मूव रहेगा जब इसमें एक नौर्थ इंडियन एक्टर को मिलाया जाए और जिससे कि ये फिल्म लगने वाली है कि पूरे भारत को एक साथ लेकर चल रही है फरान अब्तर और रिते शिद्वानी इसको मिलकर इंफ्लूएंस कर रहे हैं और संजदत का नाम है सबसे आगे क्योंकि पहले पार्ट के अकॉर्डिंग एक महान खलनायक आने वाला है जो यस जैसे एक शेर के साथ टकराएगा और अब शेर के साथ कोई महमना तो नहीं टकरा सकती तो आवश्यक होगा कि किसी ऐसे कलाकार को लाया जाए किसी ऐसे किरदार को लाया जाए जो उनकी टकर का हो क्योंकि दोस्तों एक एक्टर और उनका केरेक्टर इतना स्ट्रॉंग होना चाहिए कि लगे कि सच में काटे की टकर है क्योंकि विलन भी उतना ही बुलंद होता है जितना की हीरो एक्जामपल के लिए अगर सूपर मैन एक जेब कत्रे को पकड़ता है तो इसमें कोई बड़ी बात नहीं है लेकिन जब वो लेकिन जब वो दूसरे क्रिपलिन से आए हुए इंसान को पकड़ता है जो उतना ही बलशाली है जितना की सूपर मैन तब लगती है दोस्तो काटे की टककर तब होती है असली लड़ाई तब आता है मज़ा तो ऐसे में संजदत की यश के साथ टककर देखना काफी इंटरेस्टिंग होने वाला है अब अगर बात करें कि वो कौन सा खलनायक है जिसे विलन ओफ ता इयर से भी नवाजा जा चुका है दोस्तों वो कोई और नहीं बॉलिवुड के मशूर खलनायक प्राण है उनके रोल के बारे में तो क्या कहें मतलब अपने दोर में उनका इतना खौफ था कि उनके पास चाने से भी हर कोई डरता था और इनको 2000 में विलन ओफ ता इयर के रोल से भी नवाजा जा चुका है अगर प्राण की बात करें तो उन्होंने मधुमती, अमरक, बरैंथनी, जन्जीर और जिस देश में गंगा बहती है फिल्मों में जबर्दस्त खलनायक की भूमिका अदा की है तो दोस्तो आपका फेवरिट खलनायक कौन है और आपकी एजीएफ चैप्टर टू में यश और संजेदत की टककर को लेकर कितना एक्साइटिड है अपना जवाब मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं साथी साथ वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें और देखते रहे हमारा चैनल बॉलिग्राद स्टूडियोज केजिएफ चैप्टर टू की कहानी क्या है ये फिल्म कब रिलीज होगी और फिल्म का ट्रेलर कब रिलीज होगा बॉलिवुड के दो नाम सामने आए हैं केजिएफ चैप्टर टू में संजेदत और रवीना टंडर इनका रोल क्या होगा KGF Chapter 2 में यश के पास कितने करोड की प्रॉपर्टी है और इन्होंने कितनी हिट फिल्में दी है और कितनी फ्लॉप KGF Chapter 1 रिलीज होने के बाद इनकाम टेक्स ने डिरेक्टर के घर पे, प्रोड्यूसर के घर पे और एक्टर के घर पे क्यों रेट मारी आईए जानते हैं हेलो दोस्तो मेरा नाम है अंकेत और आप सभी का स्वागत है बॉलिग्राड स्टूडियो के नए वीडियो में दोस्तो अगर आपके मन में फिल्म से रिलेटीड कोई भी सवाल है तो आप हमसे पूछ सकते हैं आपको एक घंटे के भीतर ही रेपलाई मिल जाएगा तो आज हम बात करने वाले हैं के जियफ चैप्टर टू के बार में प्रभाज की बाहु बली के बात से ही साउथ फिल्म इंडस्ट्री काफी सुर्ख्या मटोर रही है अभी बाहु बली का महोल ठंडा हुआ ही नहीं था कि एक और फिल्म आगी साउथ की तरब से यश के फिल्म के जियफ इस फिल्म का पहला पार्ट काफी सफल रहा सफल होने के बाद मेकर्स इसके दूसरा पार्ट बना रहे हैं और कहा जा रहा है कि इस फिल्म में यानि की चैप्टर टू में बॉलिवुड के कुछ नामी कलाकार शामिल होंगे नाम सामने आया है संजेदत का और रवीना टंडन का हाला कि अभी तक संजेदत और रवीना टंडन ने हामी नहीं भरी है फिल्म के लिए या कोई UK की Officially Announcement नहीं हुई है जिन लोगों को KGF के बारे में या Chapter 1 के बारे में नहीं पता थोड़ा बहुत जान लेते हैं Short Prift में कि KGF कंणर लेंग्वेज फिल्म थी जो पांच अलग-अलग भाशाओं में रिलीज हुई थी फिल्म को लिखा और डैरेक्ट किया था प्रशान ने प्रशान नील जो कंणर के डैरेक्टर है इन्होंने अभी तक सिर्फ दो फिल्मे ही डैरेक्ट की है पहली जो है वो है KGF Chapter 1 और दूसरी मतलब इससे जो पहले डैरेक्ट की थी वो थे यश इनका असली में नाम है नवीन कुमार गोवरा यश तो इनका स्टेज नाम था जो काफी पॉपलर हो गया था बात करते हैं कि इनके पास कितने करोड की प्रॉपर्टी है तो इनके पास अभी तक लगभग जो मिलाए गया है 40 करोड से ज्यादा की प्रॉपर्टी है और ये हर फिल्म में 5 करोड रुपे लेते हैं लेकिन खास बात ये है आपको जानकर हैरानी होगी कि इनके पापा अभी भी अरुन कुमार बस ड्राइवर का काम करते हैं बात करें इनके फिल्मों की कि अभी तक इनों ने कितने हिट फिल्म में दी हैं या फ्लॉप फिल्म में दी हैं तो अभी तकिनों ने देखा जा तो लगबग 16 या 17 फिल्में की हैं जिन में से 5 ब्लॉक्बस्टर, 2 सूपर हिट, 5 हिट और 2-3 अबव एवरेज गई है और फ्लॉप की बात करें तो एक फिल्म भी फ्लॉप गई है अब बात करते हैं केजिएफ की कहानी क्या थी ये कोलार गोल्ड फिल्ड आया कहा से तो करनाटन में बैंगलूरू से 50 मिल आगे कोलार गोल्ड फिल्ड है ये भारत की सोनी की ख़दान मतलब बहुत पुरानी है यहाँ पे सोने निकालने का काम शुरू हुआ था लगभग पहली सेंचुरी में 1880 या 1890 में इसे धर्ती के 3 किलोमीटर तक नीचे तक खोदा गया था आपको बता दू कि पूरी दुनिया में ऐसे बहुत कम ख़दान हैं जो काफी गहरी होती है लेकिन कोलार गुल्ड उन में से एक है 1880 में या 1890 में एक इंजिनिरिंग कंपनी को काम मिला सोना निकालने का ये ब्रिटिश अरकार की आकरी कोशिश थी क्योंकि इसे पहले भी बहुत सी कमपनी को ये काम दिया गया था लेकिन वो असमर्थ रहे सोना निकालने में खास बात ये है कि ये कमपनी सोना निकालने में काम्याब रही और कोलार के दिन बदलने शुरू हो गये सोना मिलना शुरू हो गया था और साउथ इंडियन सासों के लिए ये इंकम सोर्स बन गया था कई सदियों तक 1902 में यहाँ पर बिजली प्रोवाइट की गई दोस्तों जब भारत का पार्टिशन हुआ था या जब भारत अजाद हुआ था तब इसका रेजिस्ट्रेशन हुआ और इसे एक BGML कमपनी ने लिया शुरू शुरू में तो इंडिया को बहुत फायदा हुआ लेकिन धीरे धीरे फायदा घाटा में बदल गया और एक वक्त ऐसा भी आया 1989 में कि जिस कमपनी ने इसे लिया था वो करज़दार हो गया था जहां पहले 9000 स्टाफ काम करता था यहां पे धटके वो 3000 हो गया था लेकिन धीरे धीरे ये कमपनी पूरी तरह से बंद हो गई 2001 में गौर्णमेंट ने इसको बंद कर दिया था कोलार गोल्ड फिल्ड को लेकिन अभी हाली की बात बताओं तो 2017 में इसका फिर से टेंडर निकला माना जाएरे कि यहां पर अभी भी सोना बचा हुआ है सोना निकल सकता है दोस्तों चाइना के बाद इंडरा एक ऐसी कंट्री है जहां पे सोनी की सबसे ज़ाद ख़पत है आप लोगों को पता ही होगा कि हमारे जितनी भी शादिया होती हमारे देश में वहां पे सबसे का यूज होता है या आपको एक खास बात बताओं जितनी भी मतलब पूरे वर्ल्ड में सोना है जितना भी सोना है पूरा को मिला के 6% हमारे हिस्से में आता है और बाकी का जो है अलग-अलग कंट्रीज में जाता है मतलब 6% तक हमारे इंडिया में है बात करते हैं आगे KGF चेपटर 2 की कहानी की की आगी कहानी में हमें फिल्म में क्या देखने को मिलेगा तो जैसा की हमने चेपटर 1 में देखा था की रॉकी यानि की यश एक बहुत बढ़ा आदमी बनने के बाद मरना चाहते हैं ये ठीम उनका खुद का नहीं होता जब कि उनकी मा का होता है ड्र पिचछा देट नाम होने के बाद उन्हें मुंबई पर राज करना होता है. फिर एंट्री ये होती है एस learnt कि. इस एंड्रू उन्हें मुका देते हैं बैंग्जलूरू आने का और बड़े हाथी को मारने का. बड़े हाथी को है? गरूरा। बैंगलूरू तो पहुच जाते हैं हमारे रौकी, वहाँ जाते हैं उन्हें एक लड़की से प्यार भी हो जाता है साथ में प्यार तो होता रहता है लेकिन वो अपने काम पर भी लगे रहते हैं कि कैसे गरूरा को मारना है गरूडा आता है लेकिन रौकी मार नहीं पाता उसे और इस frustration में वो गरूडा की लंका में चला जाता है वहाँ जाकर उसे गरूडा को मारता है तो ये हमने chapter 1 में देखा था जब chapter 1 का जो last scene था अगर आप लोगों ने notice किया होगा तो जितने भी गरूडा के सैनिक थे उन्होंने तलवार उठा लिया था रौकी को मारने के लिए लेकिन रौकी वहाँ पे मरता नहीं है जितने भी वहाँ पे वरकस थे या मजदूर थे वो रौकी की पावर बनते हैं और जो गरूडा का में बॉडिगार था वो भी मारने की कोशिश करता है रौकी को, पर रौकी उसे मार देता है अब रौकी के साथ साथ 4 और लोग इस कंपनी के मालिक होते हैं यान की खगदार हो जाती हैं कौन-कौन ये बात आप सभी जानते हैं एंड्रू हो गया, Politician हो गया, Kamal हो गया और चौथा जो लड़की की पिता है तो ये पांच हजबार होजाते हैं पहला जो Rocky और powивают कि ये पांच कोलार गोल्ड के मालिक हो जाते हैं लेकिन इद मंसे एक जो होता है उसको Rocky बहुत हटक रहा होता है कौन है वो? रौकी मर जायगा. तो कैसे लगेगा? शौकिंग तो है, लेकिन सचाई यही है कि रौकी मर जायगा चेपटर 2 में. कमल जो है, वो इनायत खलील से हाथ मिला लेता है. इनायत खलील जो गरूडा या यू कहे कि कुलार का मालिक होता है. वो इनायत खलील बहुत बड़ा दुश्मन होता है कमल इनायज से हाथ मिलाता है साथ ही जो आपने पॉलिटीशियन देखी थी जो इंद्रा कांधी जैसी लग रहे थी वो आर्मी भेजती है तो ये तीनों मिलकर रॉकी पे हमला करते हैं और रॉकी मर जाता है अगर आप लोगों ने नोटिस क किया होगा चैप्टर बन में तो कहानी शुरू होती है एक बुक के थ्रू जहां पर रॉकी का कोई नामों निशान नहीं था उसमें बताया गया था कि वो अल्रेडी मर चुका है इसलिए तो वो बुक लिखी गई थी तो यहां पर स्टोरी आदी तो क्लियर ही हो चुकी है क और कुलार के फिर तीन मालिक चार मालिक हो जाते हैं लेकिन हेट जो होता है वो इनायत बनेगा जहां तक मुझे पता है बात करते हैं कि इनायत खलील का रोल कौन प्ले गारेगा तो इनायत खलील का रोल प्ले करेंगे संजेद जो अभी तक रिपोर्स सामने आ रही है रव का बज़ट था 80 करोड और ये सारा ब्लैक मनी था इसी वज़द से इंकम टेक्स ने उनके घर पर रेड मारी थी के जिए चप्टर टू के अगर रिलीज डेट की बात करें तो खबरों में आ रहे कि ये फिल्म 29 दिसंबर 2019 में रिलीज हो सकता है और अगर वही बात करें ट्रेलर की तो खबर आ रहे कि ऑक्टूबर में इस फिल्म का ट्रेलर रिलीज होगा वो भी एक नहीं कई पार्ट्स में दोस्तों आज के लिए बस इतना ही लेते हैं आपसे अलविदा मिलेंगे कल तब तक के लिए थैंक्यू दोस्तों आज हम अपने इस नए वीडियो में बात करेंगे रिलीज हुई फिल्म के रिव्यू को लेकर मूवी को इतना पसंद क्यों किया जा रहा है और वैसे देखा जाए तो कही ना कहीं के जीएफ के रिलीज होने की वजए से जीरो के बॉक्स ओफिस कलेक्शन पर असर तो पड़ा है तो चलिए जानते हैं कि के जीएफ में ऐसी क्या खास बाते हैं दोस्तों मल्टिप्लेक्स के आने के बाद उस तरह की बी ग्रेट फिल्में बनना बंध हो गई जिन में बड़े स्टार्स नजर आते थे असी और नभ्य के दशक में इस तरह की फिल्में खूब बनती थी इंसानियत के दुश्मन, मर्द, गंगा, जमना, सरस्वती, बदले की आग जैसी बी ग्रेट फिल्मों का ने केवल बजट बड़ा हुआ करता था बलकि इस पे अमिताब बच्चन और धर्मेंद्र जैसे सितारे भी नजर आते थे 2018 में आस्चर्य जनक रूप से इस तरह की फिल्में फिर देखने को मिली सल्मान खान की रेस्त्री, आमिर खान की ठक्स ओफ इंदुस्तान के बाद बाहुबली की तरह जहां गरूडा का परिवार सोने की खदान पर हक जमाने के शडियंत्र रश्ता है तो वही गैंक्स ओफ वासिपूर की तरह फिल्म का मिजाज रखा गया है कोलार में एक अलग ही दुनिया नजर आती है जहां मजदूरों पर जुल्म कर उनसे काम कराया जाता है और ये जुल्म क्यों किया जाता है इसका जवाब फिल्म में नहीं मिलता इस फिल्म में लीड रोल निभाया है यश ने यश अपनी रोमैंटिक हीरो की इमेज से बाहर निकलते हुए एक हैवी ड्यूटी एक्शन हीरो के अव्तार में नजर आते हैं फिल्म का पहला एक घंटा रोकी की छवी को बनाने में खर्च किया गया है और हर जगह वो मार काट मचाता रहता है सिग्रेट का धुआ उड़ाता है और शराप गटकता रहता है स्लो मोशन में उसके कई स्टाइलिश शॉट नजर आते हैं वो स्क्रीन पर नहीं भी हो तो लोग उसकी तारीफ के कसीदे गड़ते रहते हैं निर्देशक प्रशान नील ने कहानी को सीधे तरीके से कहने के बजाए खुब घुमा फिराकर अपनी बात कही है रॉकी की कहानी एक लेखक टीवी पत्रकार को सुना रहा है फिल्म कहीं बार flashback में जाती है कहानी में कहानी सुनाई जाती है क्योंकि ये फिल्म का पहला भाग है इसलिए कई बार दूसरे भाग की जलग दिखाई गई है और ये सब कुछ confusion को बढ़ाता है शायद प्रशांत ने ये जान बूच कर किया है क्योंकि पूरी फिल्म उन्होंने इसी तरह से बनाई है प्रशांत का दूसरा फोकस एक्शन पर रहा है फिल्म में हिंसा की भरमार है हर दूसरे मिनिट मार काट मचती रहती है गाजर मूली की तरह लोगों को काटा गया है हतोडा, चैन, चाकू, रॉट, तलवार, फावडा से खुन बहाने से मन नहीं भरा तो बंदूक और मशीन गन का इस्तिमाल भी किया गया है और दोस्तो एक्शन का ये ओवरडोस, कहानी, स्क्रिप्ट, एक्टिंग पर भी भारी पड़ गया है फिल्म की कलर स्कीम बेहत डार्क है, ब्राउन और ब्लैक कब बहुत जादा इस्तिमाल किया गया है जादेतर शॉट्स बहुत कम लाइट में शूट किये गए हैं, स्क्रीन पर जादातर समय अंधेरा चाया रहता है बहुत जादा कट्स लगाए गये हैं, और 3-4 सेकंड से जादा एक शौट टिकता ही नहीं है वहीं कलाकारों के गैट अब भी इस तरह के हैं कि वो गंदे नज़र आते हैं दोस्तों जैसे बेतर तिब लंबे बाल और डाड़ी, काले कपड़े और साथ ही साथ रात में भी आँखों पर काला चश्मा चड़ाय हुए हैं और ऐसा लगता है कि वो महीनों से नहाए ही नहीं हैं और ना ही उन्होंने ब्रश किया है पूरी फिल्म को रफ टफ और एक अलग ही लुप प्रशान में दिया है निस्चित रूप से ये कुछ हटके लगता है लेकिन इसे नापसंद करने वालों की संख्या भी कम नहीं रहेगी दोस्तो फिल्म दो भाग में आएगी और अच्छी बात ये है कि पहला भाग एक कम्प्लीट फिल्म लगता है और दर्शक खुद को ठगा महसूस नहीं करते कि उन्होंने आदी ही फिल्म देखी है फिल्म को बहतरीन तरीके से शूट किया गया है और एडिटिंग टेबल पर फिल्म को लुक और टेक्स्चर दिया गया है और दोस्तो साथ ही साथ फिल्म में खूब डायलोग बाजी भी है जैसे कि इफ यू थिंक यू आर बैड देन आइम यूर डैड और वही दूसरा डायलोग है हाथ में मचली लेकर मगरमच को पकड़ने के लिए निकले लेकिन मगरमच को मचली नहीं हाथ पसंद है तो दोस्तों कुछ ऐसे ही धमाके दाध डायलोग सुनने को मिलते हैं लार्जर देन लाइफ किरदार में यश बेहत जमे हैं वो स्टाइलिश लगे है एक्शन बढ़िया किया है और किसी हीरो की तरह नजर आए है तो वही श्रेनिदी शेटी सहिद अन्यक अलाकारों के लिए खास स्कॉप नहीं था केजिएफ में एक्टिंग, एक्शन, जायलोग, स्वैक, बैक्ग्राउंड, म्यूजिक जैसी सभी चीजे बहुत जादा लाउड है स्टाइल और प्रेजेंटेशन ही इसे अलग बनाता है दोस्तो शारुख खान की फिल्म जीरो सिनेमा घरों में पहुंच गई है और सिर्फ हिंदी पट्टी ही नहीं दक्षिन भारत में भी फिल्म को लेकर काफी उत्सा है मगर साउथ में जीरो का सफर आसान नहीं होगा क्योंकि इस शुकरवार 21 दिसंबर, तमिल, तेलगू और कन्नर भाषाओं की कुछ बड़ी फिल्में रिलीज हुई है और जिनकी काफी चर्चा भी रही है जीरो देश भर में 5965 स्क्रीन्स पर रिलीज की गई है जिन में से 4380 स्क्रीन्स भारत और 1585 ओवर सीज के लिए एलोट की गई है आनदेल रोय निर्देशित जीरो में शारुक के साथ केट्रीना कैफ और अनुषकर शर्मा लीज रोल में थे महमत जीशान आयू फिल्म में शारुक के किरदार बहुआ सिंग के साइड की कर रोल निभा रहे है साथ में जीरो की सबसे बड़ी टककर मारी टू से होने जा रही है जसमें धनुष लीज रोल में है बालाजी मोहन रिर्देशित फिल्म में साइपलवी फीमेल लीज रोल निभा रही है मारी टू को लेकर तमिल भाशी दर्शकों के बीच का फी हाइप बनी है ये 2015 में आई मारी का सीक्वल है और ये एक एक्शन कॉमेडी फिल्म है और इस फिल्म में धनुष के कैरेक्टर का नाम मारी है दोस्तो साउथ में जीरो के सामने दूसरी बड़ी रिलीज केजी एफ चैप्टर वन भी है जो कन्नट फिल्म है जिसे तमिल तेलगु मल्यालम और हिंदी में भी रिलीज किया गया है प्रशान नील निर्देशित फिल्म में यश्ट ने लीड रोल निभाया है ट्रेलर आने के साथ ही फिल्म की काफी चर्चा रही है हिंदी भाशी दर्शकों के बीच भी केजी एफ के हिंदी ट्रेलर को पसंद किया गया है KGF में तमन्ना भातिया और मौनी रोय ने आईटम सौंग्स किये हैं KGF हिंदी में 1500 स्क्रीन्स पर रिलीज की गई है जबकि कंणर तेलगू में 400, तमिल में 100 और मल्यालम में 60 स्क्रीन्स पर उतारी गई है दोस्तो हाल ही में साउट सिनेमा की कुछ फिल्मों ने घरेलू और ओवर सीज में बहतरीन बिजनेस किया है रश्नी कान्त और रक्षे कुमार की 2.2 तमिल सिनेमा की फिल्म है जिसे हिंदी और तेलगू में भी रिलीज किया गया था ये फिल्म घरेलू बॉक्स ओफिस पर अब तक 400 करोड से अधिक का कारोबार करके दूसरी सबसे बड़ी भारतिय फिल्म बन चुकी है और वहीं सिर्फ हिंदी में फिल्म ने 180 करोड से अधिक जमा कर लिये हैं दोस्तो आज हम इस नए वीडियो में बात करने वाले हैं जीरो केजीएफ और मारी टू के तीसरे दिन के बॉक्स ओफिस कलेक्शन की 21 दिसमबर 2018 को ये तीनों फिल्में एक साथ रिलीज हुई थी जिसमें से केजीएफ और मारी टू का ओपनिंग कलेक्शन बढ़िया रहा और वहीं बड़े बजट की फिल्म जीरो कुछ जाधा ओपनिंग नहीं कर पाई जीरो के ट्रेलर और गाने जिस तरह सूपर हिट हुए थे लेकिन उस तरीके से फिल्म को ओपनिंग नहीं मिल पाई तो वहीं बात करें केजीएफ और मारी टू की तो बजट के हिसाब से देखा जाए तो इन दोनों फिल्मों को बढ़िया रेस्पॉंस मिल रहा है क्रिटिक्स ने भी इन्हें अच्छी रेटिंग दी है सबसे पहले बात करते हैं कंणड फिल्म केजीएफ चैप्टर फर्स्ट की जिसने अपने दमदार एक्शन और अच्छी कहानी से लोगों को एंटर्टेन तो किया साथ में अच्छी ओपनिंग भी की केजीएफ फिल्म का बजट असी करोड था इस फिल्म को प्रशान नील ने डाइलेक्ट किया था फिल्म में कंनड सूपरस्टार रियश ने लीड रोल प्ले किया था फिल्म को वर्लड वाइट 3,000 स्क्रीनस पर और 4 भाशाओं में रिलीज किया था फिल्म को मिले अच्छे reaction की वज़े से इसकी screens को बढ़ा दिया गया है फिल्म ने पहले दिन करनाटका से 28 करोड, हिंदी से 4 करोड और तमिल और तेलगू से KGF ने 7 करोड का collection किया है KGF ने total 49 करोड का first day collection किया था और फिल्म को critics और public से भी बढ़िया rating मिली थी जिसका फायदा इसको दूसरे दिन भी मिला और फिल्म ने 45 करोड का collection किया जो की अब तक का किसी कन्नड फिल्म का सबसे highest collection है बात करे फिल्म के third day collection की तो ये फिल्म आगे बढ़िया collection करेगी वीकेंड पर Sunday का फायदा भी इसे जरूर मिलेगा दोस्तों अब अगर बात करें मारी टू की तो इस फिल्म ने अपने बजट के हिसाब से अच्छी opening दी है ये एक action फिल्म थी तमिल सूपरस्टार धनुष की इस फिल्म को बालाजी मोहन ने डायरेक्ट किया था फिल्म को 25 स्क्रीन पर release किया गया और ये फिल्म अभी सिर्फ दो ही भाषाओं में release हुई है 30 करोड के बजट वाली फिल्म को पबलिक और क्रिटिक्स दोनों ने अच्छी rating दी है जिसका अजर हमें opening collection पर देखने को मिला और इस फिल्म ने अपने पहले दिन 15 करोड का opening collection किया जबकि फिल्म ने अपने second day collection में 13 करोड बटो रहे जोकि काफी बढ़िया रहा बात करें फिल्म के worldwide collection की तो फिल्म ने अब तक 30 करोड का collection कर लिया है वीकेंड में Sunday का फाइदा भी इस फिल्म को मिल सकता है और अब बात करें हमारे शारुक खान की Zero की जिसकी चर्चाओं का बाजार गरम तो था लेकिन फिल्म कुछ जादा कमाल नहीं कर पाई फिल्म से उम्मीद की जा रही थी कि ये फिल्म ओपनिंग रिकॉर्ड बनाएगी लेकिन ऐसा हुआ नहीं पब्लिक ने Zero को अच्छा response तो दिया लेकिन क्रिटिक्स ने फिल्म को बहुत एवरेज रेटिंग दी और जिससे इसके कलेक्शन में गिरावट देखने को मिली इस फिल्म से ग्रांड ओपनिंग की उम्मीद की जा रही थी लेकिन ओपनिंग ठीक ठाक रही Zero ने पहले दिन 20 से 25 करोड का ओपनिंग कलेक्शन किया जो की 200 करोड के बड़े बजट वाली फिल्म के लिए कुछ जादा खास नहीं है फिल्म को पब्लिक ने तो अच्छी लेकिन क्रिटिक्स ने एवरेज रेटिंग दी है और जिस वज़े से इसके सेकंड डे कलेक्शन में बिल्कुल जादा उच्छाल नहीं देखने को मिला फिल्म को 5000 स्क्रीन पर रिलीस किया गया था Zero ने दूसरे दिन भी 20 करोड तक का ही कलेक्शन किया जो की नॉर्मल है वहीं बात करें फिल्म के टोटल कलेक्शन की तो फिल्म ने वर्लड वाइट पहले दिन 58 करोड का कलेक्शन किया था जो की अच्छा साबित हुआ बात करें फिल्म के थर डे कलेक्शन की तो वीकेंड पर शायद इस फिल्म को संडे और क्रिस्मस का बेनेफिट मिल जाए जिससे की फिल्म के कलेक्शन में थोड़ी बढ़ोतरी तो हो जाए दोस्तो धीरे धीरे जीरो आगे बढ़ रही है और क्या वीकेंड में संडे होने की वजए से ये फिल्म सो करोड से उपर कलेक्शन कर पाएगी या नहीं दोस्तो आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं उन फिल्मों की जो की कल यानी की 21 दिसंबर 2018 को रिलीज हुई थी और आज हम जानेंगे उन सभी फिल्मों के रिव्यू और बॉक्स ओफिस कलेक्शन के बारे में दोस्तो 21 दिसंबर 2018 को जीरो मारी टू अंतरिक्षम 9000 की MPH KGF जैसी अलग-अलग जोनर की फिल्में रिलीज हुई है और इन में से कुछ फिल्में बड़े बजट की हैं तो कुछ छोटे बजट की इन में से बॉलीवुड की जीरो और कननट फिल्म इंडस्ट्री की KGF बड़े बजट की फिल्में हैं सबसे पहले बात करते हैं बॉलिवुड के किंग खान यानि की शारुक खान की जीरो की जो 200 करोड के बजट वाली फिल्म थी दोस्तों फिल्म ने लोगों को एंटर्टेन तो किया है और ये फिल्म लोगों को पसंद भी आई है और इसी के साथ पब्लिक इस फिल्म में शारुक खान केट्रीना कैफ और अनुशका शर्मा की एक्टिंग की काफी तारीफ कर रही है और ये फिल्म थेटर्स में लोगों को लाने में कामियाब रही और फिल्म को आनंदेल रोए ने डायरेक्ट किया था और इसे दुनिया भर के 6000 स्क्रीन्स पर रिलीज किया गया है फिल्म को क्रिटिक्स की तरफ से जादा अच्छे रिव्यूज नहीं मिले हैं लेकिन फिल्म लोगों को पसंद आ रही है और फिल्म को क्रिटिक्स ने 3.5 स्टार दिये है वहीं बात करें फिल्म के पहले दिन के बॉक्स ओफिस कलेक्शन की तो फिल्म ने इंडिया में 25 करोड का कलेक्शन किया है वहीं बात करें फिल्म के वर्लड वाइड कलेक्शन की तो फिल्म जीरो ने पहले दिन 58 करोड का कलेक्शन किया है जो की एक रिकॉर्ड है और अभी आने वाले संडे का इस फिल्म को कितना फायदा मिलेगा अब ये तो वीकेंड के बाद ही पता चलेगा अब दोस्तों बात करते हैं कननड फिल्म केजियेफ की तो फिल्म का बजट 80 करोड था और फिल्म को लोगों ने काफी अच्छा रिस्पॉंस भी दिया है फिल्म को प्रिशांत नील ने टायरेक्ट किया था खोलर गोल्ड माइन्स पर बेस्ट ये फिल्म 80 की फिल्मों की याद दिलाती है जिसमें कननड सूपर स्टार यानि की यश ने लीड रोल प्ले किया है और ये फिल्म अब तक की कननड फिल्म इंडस्ट्री की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म बन गई है और अभी फिल्म का फिर्स पार्ट रिलीज हुआ है और इसका सीक्वल भी आना बाकी है KGF को इंडिया में 2460 सिनेमा घरों में रिलीज किया गया था और इस फिल्म को क्रिटिक्स ने 3.5 स्टार दिये हैं ये फिल्म लोगों को भी काफी पसंद आई है KGF ने इंडिया में पहले दिन 13 करोड का कलेक्शन किया जबकि वर्ड वाइट पहले दिन इस फिल्म ने 2 करोड का कलेक्शन किया और फिल्म का पहले दिन का टोटल बॉक्स ओफिस कलेक्शन 15 करोड है जो कि डब्ड फिल्म होने की वज़े से बहुत बड़ा है दोस्तों वहीं अगर बात करें तेलगू फिल्म इंडस्ट्री के सूपर स्टार धनुष की फिल्म मारी 2 ही जो की मारी का सीक्वल है फिल्म मारी काफी हिट रही थी और इस फिल्म को बाला जी मोहन ने डायरेक्ट किया था ये एक एक्शन कॉमेडी फिल्म थी जिसे लोगों ने काफी पसंद किया है फिल्म को क्रिटिक्स ने 3.5 स्टार दिये हैं टॉलिवुड में एक साथ 4 फिल्म में रिलीज हुई है जिसका असर इस फिल्म के कलेक्शन पर पड़ा है और फिल्म ने पहले दिन 41 लाग का कलेक्शन किया है जो कि एवरेज है लेकिन अभी ये सिर्फ तमिल में ही रिलीज हुई है और अभी इसका हिंदी डब्ड रिलीज होना बाकी है वहीं बात करें तेल्गु फिल्म अंतरिक्षम 9000 केम पीच की तो ये एक साइन्स फिक्षन फिल्म थी जिसका डायरेक्षन संकल्प रेडी ने किया था इस फिल्म में तेलकु सूपरस्टार वरुन तेज लीड रोल में थे और इस फिल्म को भी लोगों का मिला जुला रेस्पॉंस मिला है फिल्म को भी टॉलिवुड में एक साइच चार फिल्म में रिलीज होने की वज़े से इस फिल्म को भी काफी कम दर्शक मिले हैं क्रिटिक्स ने फिल्म को 2.5 स्टार दिये हैं और फिल्म ने पहले दिन लगभग 1.60.000 का बॉक्स ओफिस कलेक्शन किया है जो की काफी बढ़िया है अंतिरिक्षम फिल्म का कॉंसेप्ट लोगों को पसंद आया है लेकिन फिल्म पर एक साइच चार फिल्में रिलीज होने से असर पड़ा है लेकिन इसकी भी हिंदी डब वर्जन रिलीज होना अभी बाकी है मेरे सिकें तो चल्दी सी मिला शो मिस्तो रहा है आई मुम तो वड़ी थी ना चुब जो मिले थे आपकी बढ़ी से टिकेट बदल गई पाता है मेरी और हाँ मैं तुम्हारे बज़ेसे मैंने जीरो देख लिए मैं भी आपको बहुत बड़ा थेंक्यू बोलना चाहता हूं कि आपकी बज़ेसे मैं जीरो देखने वाला था पर केजिएफ दिख्या है मजा आ गया देख्या क्या मोई बटा मोई यस का यस ने फार दिया भाई आग लगा दिया मैं भी देखने वाल्टी लेकिन किस्मत की बाती है बाकि जीरो बहुत ही जादा अमेजिंग मूई है पता है इतने टाइम बाद में इस आपके कितनी बड़ीया मूई देख्या है मैं SRK का मैं अभुद बहुत बड़ा फैन हूं लेकिन यह प्रिश्ट के बाद अगर मैं किसी का फैन। तो यहस का फैन। भाइब बहुत बड़ा यहस ने क्या अप्टिंग के पाड़ा यार घजरमजा आगया। वैसे क्या खासता है जीरो बता हो जरा। जीरो में खास ही आती हाजी है तेखो पहरी बात तो जैसा रोल उसने अड़ा किया है शारुक खाने सार किने गोने का मैं को रखता हो कोई और इतने बड़ी तरीके से गजी क्यूपतर पाता उस रोल को एक अलगी चीज देखने को मिलिया और उस मुवी में यार एक सच बात बताओ शायद यश ने जो भी आक्टिंग करे होगी मैं मुवी नहीं देखी लेकिन अगर पारिसं किया जाए तो जिस तरिके से S.R. केरेक्टर कें के अंडर गुसा है वो शाद यश नहीं घुस पाता दोनो अलग अलग बाते हैं, लेकर हैं, सबसे बड़ी बात है कि सारुखान बॉना बना और यस गुंडा, एंटी हिरो टाइप लंबी-लंबी दाड़ी, बड़े-बड़े बाव लोग जब हातों बंदुग लेकर तूटता है ना सिट्या बस्ती है, बाई लोग पागल होगे उसे लेखके, ऐसा अनकी को देखकर ऐसा वह कुछ मुवी लेए बिल्कुल हुआ, लोग तो पागल होगे इसनी जादा होडिंग कर रहे हैं, और सबसे जादा सिस्पेंस बला सीन तो वही था रोकेट का था और जब रोकेट टूडा ना यार, सब का मन कुछ हो दिया, आपके बहुत ऐसा कुछी है रोकेट को चला गोना तो असमें, ऐसा आगे ऐसा की चलाना तो रोकेट को तो तूमारे कहने है मतलब कि शारूपन इस्पेस में गया है तो बही तो समझाने की कोशिश कर रही हूँ क्या बात है क्या बात है यार देखनी पड़ेगी लेकिन केजियाफ में दिल लूट लिया में तो जाई केजियाफ ली थी यार अब देखने जीरो चले गई पता इस असपेंस खूलू हूँ पर तुमारा क्या बता जोड़े हो अपर देखनी तो मझे बता दो grainsono मसैं हूँ पर तो मजे बता दो मीला में चीर में सैसे में खुश्य सापनी औरो तकि मन मत बला मना बwalब नहीं आ ये कि मैं जीरो नहीं देख पाया अच्छा ये बताओ सबसे जादा excitement के स्टीज को जाने के सबसे पर्दे तुम्हारा भाईवाला सस्फेंस को जाने के साथ क्या था? क्या सिर्था शारुक खान का और उसका क्या था? क्या आपके कोई जोड़ी ऐसा नहीं था कि उससी के साथ जोड़ी बनीए तुम्हारा अभी दियॉल अभी दियॉल भी था इस मूवी में वह उनके वॉल्पिन का रोला कर रहे थे बंदब शारुक खान से केटिना के अफसेट नहीं थी फिल्मे है? थोड़े टाइल के लिए जादा नहीं अभी दियॉल के पाद और अनुष्का शेमा? को बता जूं कि केट्रीना का रोल उसमें एता था बहुत बड़ी सूपर्स्टार दिखाई गई अभीता कुमारी बट पॉइंट क्या था थोड़ा मेंटली अंगर से अधूरी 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 सी रहे थी वह बहुत जादा उसे पूरा अभी अभी अने किया? अभी तो नने किया वहत भी नहीं बहुत की अच्छा यह बहुत होता अनुष्का शानमा का क्या सीन था? अनुष्का शानमा का किया साइन्टिस्ट है किसके साथ है? अच्छा में को नाम हम याद मी आ रहा था पर तो में 3Ds देखी ती जिसमें वाइड लाइड फोटोग्रफर था क्या अर्माधूर बिल्कुई में को नाम हम याद मी आ रहा था उनी के साथ मुझा शारूखान के साथ कॉण सेट था कुझी ये जानना है यार चारूखान के साथ कोई भी से पी था नाही अनुष्का नाहीं के टरीना केटरीना अपनी अपनी अलग सुपस्कार थी हां मैपको बता दू कि एसार के पागल था बभीता कुमारी के लिए चागा था थोड़े टाइम के लोंके उनकी केमिस्ट्री आही थी लेकिन इतना बड़ा भी नहीं यह उसे शादी हो जाया कुछ ऐसा कुछ सी नहीं था हां लेकिन अनुष्का शर्मा की शादी आर माध्वन के साथ हुई थी और वो दोनों ही साइंटिस्त है और इतनी बड़ी जो स्टार कास्ट थी अभी एक दीपिगा पादू कौन भी है शी देवी का जो राणी मुखर जी आलया भट यह क्या गर देतें वापर मुवे पहले से देख रखी है यहाँ पड़ा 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 था अच्छा मेरी बात सुपर्स्टार का रोल अधा कर लिया तो अवेसी बात है जहां बॉलिवूड का नाम आएगा वहां एक बॉलिवूड अप्रस के साथ बाकी बॉलिवूड सारह भी तो दिखा कई फिल्मों से दोस्तों का रोल भी आता किया वहां जिशा नायूब महां पड़ा तो अपने देखा है कि वो जादा जर जाना ही दोस्ती के रोल के लिए जाता है जाए हम गांजना उठा के देखले है और भी बहुत सारी मुवीज तो उसमें इसका मलाब अच्छा दोस्त कितना करताएंगी ज़ादा गौत गोलों मत अपना बताओ का थे क्या देखा कैमें वह को कुछ जाए घच्जियए पहली हाताम उसमें एस है कंडर का सूपरिस्टार है उस चाहदा है आख जाला है पर जब से आया है अपने अपने एक अग चीज है पहली वाए उसके श्री प्रिणिधी शेटी क्या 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 रगिया और इन सब बड़ी बात उसमें मौनिरोय का ओ क्या गली गली मजा आगा रखें मुचे चीज पूछनी एक तुमने भी बोला श्री निधी शेटी मुझे सब चाई पराता हूं यह क्या रखें है यह को और भी गाने है यह का नहीं है मेरा सुस्पेंस तोड़ रिया तुमने यार मुझे लगा और मुझे टोगी वो यश्पेंस तो भी है जब क्या रहा मैं उसके डायलोग जब डायलोग बोलता है ना तो विक अंदरसे फीलिंग आते है कि यार कुछ बना च ACE करना चिए लूगों के लिए कुछ एसा करना चिए केुछ उसमें वो लोगों कि सेवा कॉत् Micka घ pessim कर्था रहा है मेरे केजीयर वोर लुट करता है वथा इसमा करता है आपको इसने सुनटो, इसने बोला हा फॉइंगा जब करती ही गोल के शोटा बलते हैं कि फुराव हुजी दुनिया चाहिए हां तो की मामने नहीं कहा था नहीm कि तुझे लोगों के साथ चलना है लोगों के आगे ख़़ा रहा है है रोगों के आगे खड़ा रह रहना है रोगों के लिवा हो पीजिए को gef Cashraw क Cannonान किल वे ओकिते से शाम सब्लेंडियственно रहला है डिन करते दो गईाने करें। हमारी जन्ता दिमांड करती है आना चाहिए हाँ यह तो आने वाला वक्त ही बताएगा लेकिन केजी अपका सेकंड पार्ट आएगा यह तो अभी से तैय है हभू मैं आपकी बात मान रही हुँ तो आपने बजट पूछा था मेरी मुवी का जीरो का क्या पेक्षा है मेरी बजट अपकी कहे इसमें इसका बजट असी करोण है लेकिन हो सकता है कि यह यह बदावार पहले दिन में तना ना कमा पाए लेकिन कमाई अच्छा अच्छा मेरी मुवी देखोगी ना असी करोण में 800 करोड ना थमाखा है वो सकते 800 करोड ना थमाखा है वो सकते 800 करोड ना थमाखा है मैं आपकी बात समझ रहे हुँ आप बोल रो की 80 करोड में ठीक है लेके देखो जो 200 करोड रुपे हमारी दिरों में लगे हैं क्योंकि जादा से पैसे तो शारुक खनकू उनके करेक्टर में दिखाने की में लगए है वी एफेक्स को लेकर, कैमरा, एडिटेंग, सब कुछ कि किसी को गोना दिखाना को असान काम तो नहीं है उसके लिए बहुत सारे वी एफेक्स टेगे है देखिए में इसमें वी एफेक्सा बहुत अच्छा इस्तिमाल किया गया है 60s और 70s का इंडिया दिखाया गया है बहुत 80 करोड खच हुए से कुसी चीज पे पुरान इंडिया दिखाने के लिए और इसके एक्शन सेन्स पे पुराक्री बहुत से टेखिए में अपको समझ्ना लाएगा ना आप जीरो को बडाकाोगी न केज एफगा वी एक्शन दिखाया बात यह है बोलो मेरे साथ हुए है लेकिन आप ही अच्छा बोल रहे हो कि वह जिरो अच्छा इध बॉला थे ब हो जिट हो एज इस दोनों के जिएाथ अच्छ है और अपने इसाब से कमाएं गुए और हिट भी होंगी लेकिन अप्टने बडा सवाल है कि चैप्टर 2 तो आएगा केजीएफ क जोस्तों मुझे तो लग रहा है जिस तरी कि इस जीरो को सब डिमांड में ले रहे हैं तो मुझे आप लोगों से भी उमीद है कि आप सोच रहोंगे कि हाँ जीरो का सेकंड पार्ट बनना चाहिए तो क्या लगता है फोड़ा मुवी देखो दिमांग रड़ाओ और कमिट बॉक्स पर बाते आओ और मुझे बताओ क्या लगता है जीरो का सेकंड पार्ट बनेगा दोस्तों 21 दिसंबर 2018 फिल्मी दुनिया के लिए बहुत खास दिन था क्योंकि एक तरफ फिल्म इंडस्ट्री के सूपरस्टार शारुक खान यानि की बादशाख खान की फिल्म जीरो रिलीज हुई तो दूसरी तरफ साउथ इंडस्ट्री के सूपरस्टार धनुष की फिल्म मारी 2 बॉक्स ओफिस पर तहल का मचाने के लिए आई और वही कन्नड के एक और सूपरस्टार यश की फिल्म केजीएफ ने बॉक्स ओफिस पर दस्तक दी और जिसे कन्नड की बाहुबली के नाम से जाना जा रहा है इन तीनों फिल्मों के एक दिन रिलीज होने से फिल्म उध्योग को नुकसान के साथ साथ फाइदा भी हुआ क्योंकि इस बार ओडियंस के पास अच्छी खासी चॉइस थी कि वो किस प्रकार की फिल्म का चुनाव करें जहां शारुक खान की फिल्म एक रॉमान्टिक फिल्म के साथ साथ फूर्डामा फिल्म है तो वहीं केज्यी एक एक्शन फिल्म है और वहीं मारी 2 एक मसालेदार फिल्म है लेकिन जिसमें शोशल ऐलीमेंट्स का तड़का लगाया गया है और इन तीनों फिल्मों के रिलीज होने से फिल्म इंडस्ट्री को करीब 300 करोड का फाइदा हुआ है क्योंकि इन तीनों फिल्मों के सेटलाइट राइट्स और म्यूजिक राइट्स इन सारी चीजों को मिलाकर करीब फिल्म इंडिस्ट्री को 300 करोड का फायदा हो रहा है और 21 दिसंबर को एक ही दिन रिलीज होने पर करीब 100 करोड का फायदा हुआ अगर नुकसान की बात की जाए तो नुकसान इस संधर्म में हुआ कि हर स्टार की ओडियन्स बट गई और ओडियन्स बटने से तीनों फिल्मों को नुकसान हुआ है हालांकि ये पहला दिन रहा इसलिए ये निस्चित तोर पर नहीं कह सकते तीनों फिल्मों को कितने कितने करोड का नुकसान होगा अगर अब बात करें जीरो की तो Zero ने रिलीस से पहले ही फिल्म का आधा दाम निकाल लिया था जी हाँ और Zero का कुल फर्स डे कलेक्शन देखा जाए तो Zero के खाते में करीब 230 करोड के आसपास गया है और इससे ये कहा जा सकता है कि Zero फिल्म का टोटल बजट पहले दिन ही निकल चुका है और फिल्म का सूपरिट होना तो निस्चित है क्योंकि Zero ने इंडिया और देश विदेश को मिला कर 58 करोड का बॉक्स ओफिस कलेक्शन किया है और अगर वही बात की जाए साउत के बाहुबली यानि केजियेफ की तो उसने पहले दिन 15 करोड का बिसनिस किया है दोस्तों वही मारी टू अगर कुल मिला कर देखा जाए तो फिल्म ने 2 से 3 करोड का कलेक्शन किया है और अगर इन कलेक्शन के आकडों को आधार बना कर बात की जाए तो शनिवार को छुटी होने की वजए से तीनों फिल्मों के बॉक्स आफिस पर उच्छाल देखा जा सकता है और माउट पब्लिसिटी का फाइदा भी मिल सकता है अगर दूसरे दिन के कलेक्शन की बात की जाए तो 0 करीब 30 करोड का बिसनिस कर सकती है और वहीं KGF करीब 20 करोड के आसपास पहुँच सकती है और दोस्तों वहीं मारी 2 भी करीब 5 करोड के आसपास पहुँच सकती है तो जब भी दो फिल्मे या तीन फिल्मे एक साथ रिलीस होती है तो अकसर देखा गया है कि जब बड़े बैनर की और बड़े स्टार की फिल्मे होती है तो उनके बॉक्स ओफिस कलेक्शन में ज़्यादा कुछ खास फर्क नहीं पड़ता और दोस्तों वहीं अगर एक उधारन के तौर पर देखा जाए सनी दियोर और आमिर खान को तो इन दोनों ने काफी लंबे समय तक एक ही दिन अपनी फिल्में रिलीस की है और इसके बावजूद इनकी फिल्में हिट भी साबित हुई है और सबसे बड़ा उधारन तो उस समय का है जब गदर और लगान रिलीस हुई और दोनों फिल्मों ने रिकॉर्ड तोर बिजनिस किया और वही हम आपको बताना चाहेंगे कि शारुख खान के साथ ये पहली बार नहीं हो रहा है कि दूसरे स्टार की फिल्में उनकी फिल्मों से टकराई है तो एक तरह से ये कहा जा सकता है कि वो इसके आदी हो चुके है योकि शारुख खान एक बहुत बड़े सूपरस्टार है और इन सब चीजों से उनके स्टार्डम पर कोई असर नहीं पढ़ने वाला है अब चाहे कननड का सूपरस्टार आए या फिर साउट का सूपरस्टार और ये सब इनके सामने एक प्रकार से बच्चे ही तो है वो कहते हैं ना कि बाप बाप ही होता है दोस्तों वहीं KGF और मारी टू के रिलीज होने से जीरो के बॉक्स ओफिस कलेक्शन पर थोड़ा बहुत तो असर पड़ा है क्योंकि KGF और मारी टू में जो स्टार हैं उनकी खुद की फैन फॉलोइंग है और दोस्तों अगर बात करें KGF के सूपरस्टार यश्की तो आज की यूत में उनकी एक अच्छी खासी पकड़ है और वैसे भी KGF की तुलना अमेताब बच्चन की दीवार से की गई है और इस फिल्म की कहानी में वैसा फील लाने के लिए फिल्म के कथानक में और फिल्म के सिनेमेटोग्राफी में उस लेवल का हर एलिमेंट्स डाला गया है जिससे की फिल्म में एक न्यू फ्लेवर नजर आए और इसलिए KGF के रिव्यू के आधार पर कहा जा सकता है कि ये फिल्म फ्लॉक बस्टर फिट साबित होगी दोस्तों मारी टू के बारे में कुछ कहा नहीं जा सकता है वो भी एक स्लो पोईजन है और इन फिल्मों की तरह वो भी धीरे धीरे अपनी पकड़ बना ही लेगी क्योंकि धनुष का अपना फैन फॉलोइंग है और दोस्तों ये भी कहा जा सकता है कि मारी 2 और KGF की टकर से सीधा जीरो को फायदा होगा क्योंकि यश और धनुष दोनों की ही फैन फॉलोइंग साउट में जादा है लेकिन हमारे बहुआ भी इन एक्टरों से पीछे नहीं है इसलिए सारे आकडों के आधार पर ये कहा जा सकता है कि सीधा फायदा शारुखान क फिल्म 0 को होगा और दोस्तों वहीं 0 फिल्म को लेकर फिल्म क्रिटिक्स इसलिए नर्वस हैं क्योंकि सार्क के जितने चहाने वाले हैं उतने ही दुश्मन भी है क्योंकि सोशल मीडिया पर शारुख को चौल भी नहीं और इसलिए उनके शुब चिंतकों में एक तरह से भे जीरो फिल्म के हीरो शारुख खान का स्टार्डम किसी भी सूपरस्टार से कम नहीं है और इसलिए कहा जा सकता है कि बाहुबली और टाइगर जिंदा है की तरह जीरो फिल्म भी जल्द ही पॉक्स ऑफिस पर स्पीड पकड़ेगी जिस प्रकार से बाहुबली टू ने प्रच और बस जाएगी और दोस्तों ये भी सच है कि शारुख खान की जीरो फिल्म पर अनुश्का की शादी का फर्फ थोड़ा बहुत तो पड़ा है क्योंकि हमारा फिल्म इंडस्ट्री आज भी पुरुषवादी मानसिक्ता का प्रतीक है जहां पर मेल एक्टर तो करती हैं उनकर स्टार्डम गिर जाता है जो की एक प्रकार से हिरोईन के साथ विक्टिमाइजेशन होता है और एक लंबे समय से होता आ रहा है और आज भी जारी है लेकिन दोस्तों ये जो कथित पुरुष प्रधान समाज है हमारे देश का कभ शिक्षित होगा और मैं तो यही कहना चाहूंगी कि हमारा देश जब तक शिक्षित नहीं हो सकता जब तक कि हमारे देश की प्रत्येक नारी शिक्षित नहीं होगी और अगर हो जाएगी तो वो खुद अपने आप में इतना शक्षम होगी कि अपने अधिकारों को लेकर बोल सके और उनके लिए जो कि एकदम गलत है और मैं तो यही कहना चाहूंगी कि शादी करने के बाद भी जिस प्रकार से पुरुष फिल्म इंडस्ट्री में जमे रहते हैं हिरोईनों को भी जमे रहना चाहिए और तभी इस इंडस्ट्री का मिधख खटेगा और दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दे कि मौसमी चटरजी मात्र एक ऐसी हिरोईन है जो शादी के बाद इंडस्ट्री में आई और पुरुषों को भी पीछे शोर दिया 21 दिसंबर 2018 एक बहुत ही एहम दिन है फैंस के लिए क्योंकि इस दिन दो रोमांचक फिल्में रिलीज होने वाली हैं पहली बॉलिवुड के बाशा किंग खान की जीरो और दूसरी कन्नाड एक्टर यश की केजी इफ चैप्टर पस्ट नमशकार दोस्तों मैं हूँ गरिमा सिंग और आप सभी का एक बार फिर सिफ स्वागत करती हूँ हमारे चैनल बॉलिगराद स्टोडियोज की एक और नई वीडियो में तो दोस्तों आईए मालूम करते हैं कि इन दोनों फिल्मों के एक ही दिन रिलीज होने पर भारत के हर एक शक्स पर क्या असर पड़ेगा फिर चाहे वो किंग खान हो या फिर कन्नड सूपरस्टार यश या फिर आप लोग पर जी हाँ यानि की वो लोग जिनके इक्तियार क बिना फिल्म इंडस्ट्री का पर भी नहीं हिल सकता तो उस्तों जीरो और के जीएफ के एक ही दिन रिलीज होने पर भारतिय फिल्म उध्योग को कितने करोड का फायदा होगा ऐसे कहीं साय सवाल जहन में आते हैं और जहां तक कि देखा जाए अगर एक दिन में एक ही फिल रिलीज हो तो भारतिय फिल्म उध्योग को एक फिल्म से जितना फायदा होता है उससे जादा दो फिल्में रिलीज होने पर होगा और जाहिर सी बात है कि अगर दो बिग बैनर फिल्म साथ में रिलीज हो रही है तो फायदा तो बेशक्त जादा ही होगा एक तरफ जीरो र करोर का मुनाफ़ा तो हो ही सखता है मगर मुद्दे की बात तो ये है कि कौंसे फिल्म कितना कमा खी अगर शारुख खान की पिछली फिल्मी से बेहद sama वहीं दूसरी और यस जो की कंड़ सुपरस्टार हैं पर साउथ में बेहद प्रचलित भी और उनका काम पिछली फिल्मों में लाजवाब साबित भी हुआ है तो उनके फैंस को भी केजिएफ का बेसबरी से इंतजार है बल्कि अब तो आलम यह है कि नौर्थ इंडिया में भ नहीं ऐसा नहोगी सार्के की तरफ आती हुई हवाएं यश की केजिएफ की तरफ अपना रुक मोड लें बेशक की लोगों को जीरो का उतनी ही शिद्दत से इंतजार है मगर कहीं ना कहीं केजिएफ का ट्रेलर जीरो के ट्रेलर पर भारी पड़ता नजर आ रहा है और इन स पूत्रों के मुताबिक केजिएफ पांच अलग-अलग लेंग्वेजस में रिलीज होगी जिसमें एक लेंग्वेज हिंदी भी होगी अब संजीदगी यहीं आकर दस्तक दे देती है कि अगर फिल्म हिंदी में भी रिलीज होगी तो आउडियंस किस हिसाब से बढ़ जाए या फिर कोई जंग है किसी स्पेस के लिए उनका मानना है कि स्पेस बहुत है रही बात 21 दिसम्बर को रिलीज करने की तो उसका एक ही कारण है कि उस दिन साउथ इंडिया का एक खास फेस्टिवल है यह फिल्म साउथ की चार लेंग्वेज में रिलीज होने वाली है और बे के लिए जानी जाती है इस पार कंणड फिल्म के जीएफ के साथ आ रही है रिते शिद्वानी का कहना है कि फिल्म ने लेंग्वेज बेरियर्स को तोड़ दिया है और इसका सबसे बड़ा एक्जामपल है बाहुबली के जीएफ जो की एक पीरियड ड्रामा है कोलर गोल्ड फिल्ट्स पर आधारित है जहां तक की फिल्म आपको इमोशनली कनेक्ट करती है तो लेंग्वेज का बेरियर तो रहे ही नहीं जाता दोस्तों के जीए फ्रशान दील ने कलम बंद करी है और इसका निर्देशन भी उन्होंने ही किया है और दोस्तों विजय की रागंडूर इस फिल्म को प्रिड्यूस कर रहे हैं होम प्ले फिल्म के बैनर तले यश और स्रीनिधी लीड रोल में नजर आएंगे बात की जाए जीरो की तो वह एक रोमेंटिक ड्रामा है जिसको लिखा है हिमांच शर्मा ने और निर्देशन किया है आनन देल्रोय ने दोस्तों इस हैं जीएफ का सो करोड़ से उपर का अब सवाल यह है कि क्या शारुक खान फिर से किंग खान बन पाएंगे जंगल में लेकिन शेहर तो एक ही होता है और किंग्टम में किंग भी एक ही किंग खान ने पूरी जान लगा दी है जीरो फिल्म के लिए और यह बात जाहिर भी हो राज की बात तो ये है जनाब कि आपको फिल्म में काजोल, रानी मुखर जी, श्री देवी, आलिया भट, करिश्म कपूर, चुही चावला, डिपीका पादुकोल, गनीश आचार जे रेमो डिसुजा भी स्पेशल एपिरेंस में दिखाई देंगे। और ये कमाल किंग खान का ही हो सकता है, जो कि इतने सितारों को एक साथ लेकर फिल्म बना दे। अगर गौर किया जाए तो हर सिक्के के दो पहलू होते हैं। अब तो वक्त ही बताएगा कि हवाएं कहां रुक लेंगी। और दोस्तों कहते हैं ना कि अगर किसी चीज को दिल से चाहो तो पूरी काइना तुम्हें उससे मिलाने में लग जाती है। तो बस ऐसा ही कुछ होने वाला है जीरो और केजिएफ के साथ। तो दोस्तों अब ये देखना दिल जस्त होगा कि कौन सी फिल्म बॉक्स आफिस कर धमाल मचाएगी। फिल्म की आवकात नहीं आकनी चाहिए। अच्छे टेलर व्यूज और अच्छी ओपनिक के बाद ठक साफ हिंदुस्तान तीसरे दिन बारभरा कर बैठ गई और केजिएफ का मुकाबला टेलर व्यूज के मामले में रिकार्ट तोने वाली जीरो से रहेगा। दोनों 21 दिसम फिल्मा में पहचाना हुआ नाम है केजिएफ सेवेंटी के दशकम सेठ है। टेलर वे उसकी पैदाई से लेकर गैंगेश्टर बनने तक के सीन है। डारेक्टर प्रसांत नीन के मताबिक यस ने महत्वा कांची गैंगेश्टर का रोल किया है। फिल्म और उसके उत्थान और पतन की कहानी सुनाती है। फिल्म के पहले भाग में उसके पैदा होने से भश्पन और गैंगेश्टर बनने तक का सपन दिखाए जाएगा। यस के अलामा फिल्म में स्री निदी सिठ्थी, वसिष सिंभा, बाव बली में राज माता, शिव गामिर बनने वाली, रमया क कर्ष्णनल और माल विका अभिणास के खास रोल्स है, इसे अब तक की कर्न्ड की सबसे बड़ी फिल्म के रूप में देखा जा रहा है। और माना भी जा रहा है। अब वो बाद जिसके ले फिल्म का टेलर खास है, अंधरे में भावता का एइसास कराता टेलर, यस का रो करनट तमेल तेलगू हिंदी और मल्यालम कुछ लोग बावबली से इसकी तुर्णा कर रहे हैं हमको कुछ-कुछ गैंग साफ वासेपुर का फील आ रहा है वह भी दो पार्ट्स में थी के जीआपके डारेक्टर प्रसांद भी मामुली आदमी नहीं 2014 में उग्रम फिल्म से डिबू किया और वॉक्स ओफिस की खिर्की तोड़ दी क्रिटिक्स के मुव पर फेवी गोन चिपका दिया उसे 2014 तक के करनट सिनेमा में बेस्ट फिल्म माना गया इसलिए अगली फिल्म से इतनी उम्मीदें हैं और हां इसमें फ्रहान अक्तर का पैसा भी लगा है यह का कहना आए कि यह फिल्म बनने में हजार दिन लगे शूटिंग में डेर सव से 200 दिन लगे लेकिन बाकी दिन पोस्ट प्रड़क्शन और तयारी में गई यानि फिल्म पर वाकई भारी बहनत की गई है यह का कहना है कि हमारा मुकाबला छेत्रिये फिल्मों कभी नहीं रहा है यह रेट्रो कैवरे गाना है और उनका कहना है कि करनट फिल्म केजी अफ में रेट्रो नंबर की शूटिंग करने में बहुत मजा है तमन्ना पुराने गाने जो के नानू वालिया मीचू के रीक्रेटेड वर्जर पर थिर्की जो निर्देसक राजकुमा करनट फिल्म परोग कारी में दिवंगत विजय ललिता पर फिल्माय गया था शारुक की जीरो से टगराएगी यस की केजिएप जिससे दोनों फिल्मों को नुफसान हो सकता है ऐसा लोग का मानना है लेकिन मेरा मानना है कि इससे दोनों फिल्मों को कोई फक्र नहीं पड़ इस फिल्म का नाम है केजियप कुलार गोल्ड फिल्स इस फिल्म में कन्नट के स्टार यस दिखाई देने वाले टेलर देखकर भविता का अंदाजा लगाया जा सकता है और ये तो बच्चा बच्चा जानता है कि जब साउथ की कोई फिल्म रिलीज होती है तो बॉलिवुड नहीं हौलिवुड फिल्म भी साउथ के सामने पानी कम चायज सावित होती है हाली में रिलीज ठक साफ हिंदुस्तान जिस तरह ज्यादा इस्क्रीन प्रगलीज होने के बाद भी अपनी कमाई को लेकर जद्दो जहद कर रही है वाव वली से देश-दुनिया में जम कर सुर कि उनकी ये फिल्म एक अलग तरह से बाव वली के अस्तर की फिल्म में मुख भूम का निभार है यस कहते हैं जी हां हमें निर्देसाक राजा मौली की सुपर हिट फिल्म बाव वली की सफलता के बाद होसला मिला और हमने भी तमाम लोगों से बिचार विमर्स के बाद तै क कि के जी आप को हम पांच भासाओं में रिलीज करेंगे यस आगे बताते हैं मैं बॉली वुड की फिल्म हमेशा प्रभावित रहां खास तोर पर महानायक अमताव बच्चन की फिल्मों से अगर आपको मेरी फिल्म के जीआप में विग वी की फिल्मों की जलक या इसटाइ लेकिन मुझे अमिताब के फिल्मों के तमाम डायलाग जमानी आदे। इन दिनों बॉलिवुड की कई बड़ी फिल्मों के लेकर जबर दस चर्चाएं हैं। इनी में से एक फिल्म है सारुख खान के आने वाले फिल्म जीरो। जीरो के अब तक दो टीजर रिलीज हो चुके ह को मिले जबर दस रिस्पांस को देखते हुए फिल्म के डारेक्टर का कॉण्फिडेंस सातोय आस्मान पर पहुंच गया है। हाली में उन्होंने फिल्म रिलीज से पहले ही तगले बॉक्स ऑफिस कलेक्शन का एलान कर दिया है। यहां तक कि उन्होंने ये तक बता दिया ह कि फिल्म कितनी कमाई कर लेगी। जीरो के डारेक्टर आनंदी अलाय को पूरा भरोसा है कि यह फिल्म किंख खान की अब तक कि सबसे बड़ी फिल्म सावित होगी। यह भरोसा उन्होंने सोसल मीडिया पर एक फॉलोवर से बात करते समय दिखाया। उन्होंने एक सवाल का जवाब देते हुए बताया कि उन्होंने फिल्म को लेकर काफी मिहनत की है। ऐसे में से 350 क्रोन का आकरा पार करने में फिल्म कोई परेसाई नहीं होगी। उनका कहना है कि मुझे फिल्म बनाते वक्त काफी मजाया। और मुझे भरोसा है कि और्डियन्स भी उतना ही 200 करोंबाना चाह रहा है। आनदियर राय के निम्देशन में बन रही इस फिल्म में शारुक के साथ कैपना कैप और अनुस्का सर्मा मुख किरदारों में होगी। ट्रेट पंडिदों का मानना है कि बजट का ज्यादा हिस्सा वो म्यूजिक, सटलाइट्स और जिजिटल र रखा गया। आनदियर राय ने कहा कि हर इंसान में एक अधूरापन होता। मैं उसे सलवेट करना चाहता हूँ। मैं जीरो को सलवेट करना चाहता हूँ। इसलिए फिल्म का नाम जीरो है। जीरो फिल्म की कहानी क्या है। मेरा कर रहने वाला 38 साल का एक आदमी है। एक लड़की की फोटो दिखती है। और वो दिल्ली आ जाता है। इस लड़की का नाम है आफिया। वो फिसकली हैंडिकाप माने बेकलाब। चलने फिरने बात करने में उसे परेसानी होता। बववा पहले उसे देखकर हिचकता है। लेकिन बाद में उसे प्यार हो जाता यहां तक सब ठीक है। फिर सीन में इंट्री होती है इंडिया की मश्रूर हिरोईन की। इनका और बववा का कोई शीन होता है। और सब कुछ उलच जाता है। क्यों कैसे क्या ये सब हमें सिनेमा घरों में जानने को मिलेगा। टेलर के लास्ट दिन में बववा कहते हुई आसमान की ओर बढ़ता हुआ दिखाई पड़ता है। इस सबातीन में के टेलर में हमें नाज गाने से लेकर कमेडी और लार्जर देन लाइफ टैप लव स्टोरी दिखलाई पड़ती। फिल्म का टेलर आप देखकर इसका अंदाजा लगा सकते। जीरो बनाने का आइडिय उन्हें 2012 में रितिक रोशन के फिल्म क्रिस्ट्री को देखकर आया। उन्हें उची दिवारों, बिल्डिंगों से कूटता, देशी सुपरहिरो अच्छा लग रहा था। लेकिन कसक थी कि ये सब अपना नहीं है, कहीं से लिया गया है। वो इसी तरह का कुछ खालिस देश किसी पने के साथ बनाना चाहते थे। इसी समय उन्हें आइडिया आया कि क्यों ना एक कहानिक किसी बाउने की नजर से दिखाई जाया। सबसे पहले इस फिल्म के लिए सल्मान खान को अपरोच किया गया था। बात नहीं बनी तो इसे शारुक खान के साथ बनाने का ऐलान नाम मिस्लीडिंग लग रहें। इससे लोगों को लगेगा कि ये कहानी सिर्फ सारुक के किदार के इद्गित घूम रही। जबकि फिल्म इसके ठीक उलट है। इसलिए इसका नाम रखा गया जीरो। जीरो के माध्यम से बताने की कोसित थी गई है। परफेक्ट होना कि शारुक खान की जीरो को इससे कोई नुक्सान नहीं होगा क्योंकि दोनों का अपना फाइन फालोइन है और दोनों के दर्शक वार्क अलग अलग इलग कलास से आते हैं। के जीअब को करणनट के बाववली के रूप में क्यों देखा जा रहा है क्योंकि इस फिल्म को ब आक्स आफिस कलेक्शन में एक प्रकार से सुनामी आना लोग का मानना है इन दोनों फिल्मों से फिल्म इंडिस्ट्री को तीन हजार करोन का फायदा हो सकता है क्योंकि जहां एक तरफ शारुक खान हो और दूसरी तरफ सल्मार खान फिर उधार सौथ के सुपरिस्टार यस हो तो फिल्म इंडिस्ट्री को तीन हजार करोड का फायदा तो जरूर हो गाई थी पहले ट्रिलर से भारी प्रतिकरिया प्राप्त करने के बाद के जीएफ कोलार गोल्ड फील्ड के निर्माताओं ने आगे बढ़कर मुंबई में एक इवेंट के दौरान फिल्म का दूसरा रिलीज किया के जीएफ के ट्विलर की शुरुआत यस द्वारा अभिनीती रौकी के बच्पन से होता है जो बॉम्बे की सटकों पर पला बढ़ा है और बाद में कोलार की सोने की खानों तक अपना सफर तै करता है दो मिनिट की ट्विलर में दिखाए गई दमदार एक्श के जीएफ ट्रेलर 2 बता दें कि कंड़ की सबसे महंगी और महत्वकांशी पर योजना के जीएफ पेश करने के लिए एक्शल इंटर्टेन्मेंट ने एएफ फिल्म के साथ में राया है इस कंड़ फिल्म को तमिल तेल्गू मलयालम हिंदी और कंड़ पांच अलग-अलग में बना गया है यह श्री निदिशेटी राम्याकृष्ण अनंतनाग जॉन कोकेन अयुच अच्यूत राव द्वारा अभिनीत के जीएफ प्रशान नील द्वारा निर्देशित है और होम बेल फिल्म प्रोडक्शन की फिल्म है विजय करांग दूर द्वारा निर्मित के के लिए राइल बस्रूर ने संगीत दिया है वही के जीएफ एक्सल इंटर्टेंट्मेंट की यह पहली करनल फिल्म है और यह प्रोडक्शन हाउस इस तरह की मैगा महत्वकांजी पर योजना से जुड़कर प्रफॉलित महसूस कर रहा है यह पीरियद ड्रामा सत्तर के काल पर आधारित है और इसे दो भागों में बनाया जाएगा इनमेंसे पहला भाका शुर्षक के जीएफ चैटर वन होगा जो 21 दिसम्मर 2018 को रिलीज होगा 270 और 80 के दशक की कहानी कहने आ रही है के जीएफ भारतिय कलाकार यश और शिरिधी शेटी की आने वाली फिल्म के जीएफ का बहु प्रतिक्षी ट्रेलर दर्शकों के सामने पेश कर दिया गया है जिसको दर्शकों से तुरंथ ही जबरदस रिस्पॉंस मिलने लगा है फिल्म के निर्माताओं ने ट्रेलर लॉंच इवेंट बेंगलूर में रखा था जहां लगबग सभी बड़े मीडिया हाउस मौजूद थे बता दे फिल्म के ट्रेलर से पहले इसके पोस्टर्स और टीजर रिलीज किये गए थे जिनको दर्शकों ने खूब पसंद किया थ जिसमें 70 और 80 के दशक का भारत देखने को मिलेगा। फिल्म के पूरी कहाने को कहीं सारे पॉस्टर्स में रिवील किया जाएगा और पहले पार्ट का नम KGF रखा गया है। फिल्म के ट्रेलर पर चर्चा की जाए तो इसमें जबरदस्ट एक्शन, दमदार डायलोग्स औ देखने को मिलता है। इसके साथ-साथ फिल्म के सीन्स को सपोर्ट करने के लिए रवी बस्रूर ने बहतरीन बैक्ग्राउंड म्यूजिक दिया है। इन सारी चीजों के साथ-साथ ट्रेलर में यश्च का लॉंग हेर लुक भी दिखाई दे रहा है। जो उन्हें और भी द जिसमें उन्होंने जबरदस एक्शन और डायलोग जरिवर दी है। खुद फिल्म के मुख्या भीनेता यश्च और फिल्म के निर्देशक प्रशान नील ने भी इस बात की पुछ्टे की है। दोनों का कहना है कि सत्तर का दशक बिना अमिताब बच्चन के पूरा नहीं हो जिसके चलते हमारी फिल्म की प्रिस्ट भूमी भी सत्तर के दशक की है। उस समय के परिद्रिश्य को देखते हुए हमारी फिल्म में और मेरी भूमीका में उनकी भूमीका से भी पेड़ना ली है। वहीं फिल्म के निर्देशन प्रशान नील का कहना है कि फिल्म सत्तर के दशक में होने के चलते अमिताब बच्चन और मुंबई दोनों ही उनकी फिल्म का एहम भाग है उनके फिल्म के हीरो यश्की छवी में अमिताब बच्चन की एंग्री यंग मैन के रूप में निस्चित तौर पर पर दिखाई देगी और मुंबई शहरचियों की City of Dreams है जिसके चलते उसे भी फिल्म में एहम इस्थान दिया गया है गौरतलब है कि कॉलार गौल्ड फिल्ड अत्वा के जीएफ का ट्रेलर अभी हाल ही में बैंगलोर में लॉंच किया गया ये फिल्म पांच भाशाओं में रिलीज होगी और इसके दो भाग होंगे इसे भी बाहुबली के इस तरपर रिलीज और प्रचार करने की तयारी की गए दोस्तों तीन दिन पहले रिलीज हुआ था जीरो का आइटम नंबर हुसन पर्चम जिसमें कैटरीना कैफ अपने हुसन के जल्वे दिखाती हुई नजर आई जिसे साथ में गाया है भूमी त्रिवेदी और राजा बाग्ची ने और इस गाने को लिखा है रश्मी विराग ने और मोनी रोए अपने जल्वे दिखाती हुई नजर आ रही है दोस्तों ये जब से आइटम नंबर का दोर चल पड़ा है तब से हर फिल्म में एक नएक आइटम नंबर का होना तो जरूरी ही हो गया है और खास पात तो ये है कि आइटम नंबर को दिखाया ही इस कदर जाता है कि वो कहानी का ही हिस्सा लगता है अब भाईया फिल्में तो ऐसे ही बनेगी ना जैसी ओडियंस की डिमांड होगी और जाहिर से बात है कि अगर फिल्म में मसाला नहीं होगा तो ओडियंस बोर तो हो ही जो कि किसी का ख्वाब हो ताकि वो अपने ख्वाब फिल्मों के जरिये तो जी ही सके हाला कि आजकल रियालिस्टिक फिल्मों का भी दौर शुरू होता नजर आ रहा है दोस्तों हुसन पर्चम और गली-गली में दोनों ही गाने टी सीरीज ने लॉंच किये हैं एक ही साथ लॉंच होते तो इतने व्यूज नहीं जा पाते जितने की गए हैं और अभी तो और व्यूज आने बाकी है उसने पर्चम में कैट्रीना कैफ को और गली-गली में मौनी रोय को देखने का रस ही कुछ और है और दोस्तों यही अपने में बहुत बड़ी बात है कि एक टीव मगर कैट्रीना कैफ को टकर देने के लिए थोड़ा फीका पड़ रहा है वो उस पर भी निर्भर करता है कि गाने को किस कदर दिखाया जा रहा है और दोस्तों बेशक हुसन पर्चम में कैट्रीना कैफ कोई जवाब नहीं है दोस्तों छोटे पर्दों से फिल्मों में कदम रखने वाली अभिनेत्री मोनी रोय इन दिनों खूब दिमाड में हैं अक्षे कुमार के साथ फिल्म गोल्ड के बाद वो रनवीर कपूर के साथ ब्रहमास्त की शूटिंग कर रही है और इसी बीच उन्हें कन्नड़ा फिल्मों के सूपरस्टार यश ने अपनी फिल्म के में एक डांस नंबर का नियोता भीजा दोस्तों फिल्म का ट्रेलर और कैन्वस देखने के बाद मोनी गाना करने के लिए तयार भी हो गई के जीएफ में सूपर इट फिल्म त्रीदेव के गाने गली-गली में फिरता है को रीक्रियेट किया गया है इस गाने को दोस्तों गनेश बताते हैं फिल्म त्रीदेव के गाने के दोरान मैं बैक ब्राउंड डांसर था और आज इतने सालों के बाद उसी गाने को मैं कोरिग्राफ कर रहा हूं गाने की शूटिंग के दोरान कोई बातचीत में फिल्म के अभिने था यश ने कहा के जीएफ पूर ड्रामा, इमोशन, एक्शन और फुलोन मनुरंजन देखने को मिलेगा मैंने अपने करियर में आज तक किसी फिल्म को इतना जादा प्रमोट नहीं किया है लेकिन प्रमोशन के दोरान जब लोगों का फ्यार मिल रहा है तो मज़ा भी आ रहा है मोनी बताती है मैंने इ यश बताते हैं वैसे तो यह गाना पूरी तरह मोनी का है लेकिन हमारे डांस मास्टर गनेश आचाजे ने मेरे लिए भी गाने में जगह बनाई है तो मैं भी आपको इस गाने में नजर आऊंगा दोस्तों शारुक खान की फिल्म जीरो के साथ रिलीज हो रही अपनी फिल् को प्रमोट करने के लिए मैं शारुक और उनकी फिल्म जीरो के नाम का इस्तिमाल कर रहा हूं तयोहार पर एक साथ 2 तीन फिल्म रिलीज होने में कोई समस्या नहीं है हर समय दो से तीन फिल्मों की जगह आराम से होती है फिल्म के बारे में अगर अच्छी बात हो रही है त की इंजियन फिल्म है कोई फर्क नहीं पड़ता फिल्म रीजनल है या क्या है अगर आपकी कहानी अच्छी है और दर्शबों को पसंद आ रही है तो बाकी किसी बात से कोई फर्क नहीं पड़ता है और दोस्तों फिल्म के जिए पांच भाशाओं में एक साथ रिलीज हो रही जी जनाब आपने एक तम सही सुना 21 दिसंबर 2018 को इतिहास तरज होने जा रहा है क्योंकि इस रोज 6 फिल्में रिलीज होने जा रही है जी हाँ दोस्तो आपने सही सुना एक दिन और कौन से 6 फिल्में हैं जिनका सब को बेसबरी से इन्पिजार है सबसे पहले अपने खान दोस्तो सबसे पहले तो है अपने किंग खान की मूवी जीरो दोस्तो वहीं साउथ की तीन फिल्में रिलीज हो रही है अंतरिक्षम 9000 कमपेश और KGF चैप्टर 1 और मारी 2 दोस्तो वहीं अनुपम खेर की The Accidental Prime Minister भी रिलीज हो रही है और इसी के साथ साथ हॉलिवुट की भी एक मूवी बंबल भी दोस्तो ये तो दास्तान ही बन जाएगी नहीं एक ही दिन में 6 फिल्मों की दास्तान जरा सुनिये तो सही एक दिन में 6 फिल्मों की दास्तान तो चलिए देरी किस बात की शुरू करते हैं पहली फिल्म से सबसे पहले बात करते हैं शारुप खान की जीरो दोस्तो जीरो एक भारतिय रोमांटिक ड्रामा फिल्म है जिसकी कहानी हिमान्शो द्वारा लिखी गई है और फिल्म का निर्देशन आनल देल रोय कर रहे हैं फिल्म को कॉलाबरेशन के साथ कलर यलो प्रोडक्शन और रेड चिलीज एंटर्टेइन्मेंट प्रिड्यूस कर रही है फिल्म के एहम किरदारों की बात करें फिल्म में शारुक खान, अनुश्का शर्मा, कैट्रीना कैट, अभैदेओ, तिग्मान शुदूलिया नजर आने वाले हैं बात की जाए फिल्म के बजट की तो इस फिल्म का दो सो करोड से उपर का बजट है फिल्म के कहानी की बात की जाए तो फिल्म में शारुक खान एक बोने का किरदार निभा रहे हैं जिसका नाम बहुआ सिंग है जिसे अपने साथी के रूप में नासा में काम करने वाली स्पाइंटिस्ट आफिया जिसकी भूमिका में अनश्का शर्मा है वो दिख जाती है पर असल परेशानी तो तब शुरू होती है जब बॉलिवुड की एक बड़ी शराबी एक्ट्रेस बबीता यानी की केट्रीना कै उसके काफी नजदीक आ जाती है जिसका असर उन दोनों के रिष्टे पर पड़ता है अब सवाल यह हो जाता है कि बहुआ सिंग किसको चुनेंगे अब आपको क्या लगता है कि हम आपको पूरी कहानी ही बया कर देंगे जी नहीं जनाब उसके लिए तो आपको 21 दिसंबर क इंतिजार ही करना पड़ेगा अब अगर बात करें अंतरीक्षम 9000 कम पीच की तो अंतरीक्षम 9000 कम पीच एक इंडियन टेल्गु साइंस फिक्षन स्पेस थ्रीलर फिल्म है जिसके लेखक और निर्देशक संकल प्रेडी है फर्स फ्रेम एंटर्टेन्मेंट बैनर के अपने करियर की दूसरी फिल्म कंचे से काफी प्रेशन सा मिली इस फिल्म में वरुन तेज का साथ अदीती राव हेदरी और लावन्या त्रिफाटी दे रही है इस फिल्म का फर्स लूप 15 अगस 2018 पर रिलीज किया गया था और टीजर 17 अक्टूबर 2018 को रिलीज किया गया दोस्तों वहीं अदीती राव हेदरी ने इसी साल सम्मोहनम जैसी हिट तेलगू फिल्म दी है वहीं दूसरी तरफ बंदूकों की बोचार के साथ केजीएफ चैप्टर फर्स रिलीज होने वाली है केजीएफ चैप्टर फर्स एक इंडियन कंणर लेंग्वेज एक्शन पी यश और श्रीनिदी इस फिल्म में लीड रोल्स में नज़र आएंगे दोस्तों असी के दशक की ये फिल्म 1700 साल से अत्याचारियों के खिलाफ चल रही जंग पर ये फिल्म आधारित है सूत्रों के मुताविक सो करोड़ से उपर का बजट बताया जा रहा है दोस्तों अब कंपनी वंडर बार फिल्म के तहट फिल्म बनाने के अलावा मुख्य किरदार भी निभा रहे हैं वहीं दूसरी तरफ साही पल्लेवी धनुष के साथ काम करती दिखाई देंगी तोस्तों बात करते हैं दा एक्सिडेंटल प्राइम मिनिस्टर नाम सुनते ही एक अलग सा इ मनमोहन सिंग का किरदार में भाते नज़र आएंगे टोक्टर मनमोहन सिंग पॉलिटीशन होने के साथ साथ एक एकनोमिस्ट भी थे और 2004 से 2014 तक युनाइटिज प्रोग्रेसिव एलियांस के अंडर प्राइम मिनिस्टर रह चुके थे दा एक्सिडेंटल प्राइम तो दोस्तों देखते रहे हमारा चैनल पॉलिक्राद स्टूडियोज और ऐसी वीडियोज के लिए अरे अरे एक सेकंड रुखिये तो जनाब एक फिल्म तो रही गई और आपने भी याद दिलाना लाजमी नहीं समझा मगर कोई बात नहीं वक्त तभी भी हमारी मुठी में है तो चलिए बात कर लेते हैं उस आखरी फिल्म की जो 21 दिसंबर को इन फिल्मों के साथ रिलीज होने जा रही है वो है हौलिवुड की बंबल बी जिहां बंबल बी 2018 की अमेरिकन साइबस एक्स फिल्म है जो की ट्रांसफ़ॉर्मर के ही किरदार बंबल बी पर आधारित है बंबल वी ट्रांस्फ़ॉर्मर फ्रेंचाइजी का एक कालपनिक रोबोट शूपर हिरो करेक्टर है ये फिल्म 2007 में आई ट्रांसफोर्मर का प्रीक्वल है जिसका निर्देशन किया है ट्राविस नाइट ने और लिखा है क्रिस्टीना होडसन ने और दोस्तों हेली स्टाइनफेल्ड, जॉन सीना, जॉर्ज लेंडर बॉर्ग जेयार, जॉन ओर्टिज, जैसोन ड्रकर और पैम कौन से फिल्म कितना कमाएगी उसका अनुमान लगाया जा सकता है, इन सब मुवीज का एक साथ रिलीज होने के बावजूद, जीरो मिनिमम तीन सो करोड तक कमाएगी ही, बात करें अंतरिक्षम की, तो पचास से सो करोड तक का बॉक्स ओफिस कलेक्शन हो सकता है, और वही केजी हैफ मिनिममम दो सो करोड कमा सकती है, तो इस तो मारी टू मिनिममम सो करोड तो कमा ही लेगी, और वही द एकसिडेंटल प्रायम मिनिस्टर हो सकता है कि पचास करोड का आकड़ा भी नपार कर पाए, तो इस तो बात रही बंबल भी की, तो वही सबसे जादा अफेक् का दिवाना वहीं Dr. Manmohan Singh के 10 साल चुफ रहने का राज और Hollywood fans जिनको होगा Bumblebee का बेसबरी से इंतिजार और अगर आप में से कोई इन सभी को देखना चाहता है और जेब में हैं धेर सारे पैसे तो बेशक सभी फिल्मों को देखने जाएए मगर अकसर लोग अपनी फेवरेट की भी फेवरेट की और खिशते हैं तो फिर कौन सी मूवी है आपकी फेवरेट की भी फेवरेट जाहिर से बात है कि 6 Clashes होने के पार Profit Divide तो होगा ही मगर ये रास तो हमें भी नहीं पता कि किस का मन किस और खिचेगा वो तो आप सभी के दिलों में दफ्न है जो की 21 December को ही खुलेगा दोस्तो एकनॉमिक्स में बेसिक सा फंडा है कि अगर डिमांड बढ़ती है तो प्राइस बढ़ता है और अगर प्राइस बढ़ता है तो सप्लाई भी उतनी ही बढ़ जाती है तो ये जानने के लिए कि किस की डिमांड बढ़ेगी और किस की सप्लाई दोस्तो अब बात करते हैं किनों ने बनाई है ये फिर्म जीरो फिल्म को डारेक्ट किया है आनद एल्रोय ने आनद इस से पहले थोड़ी लाइफ थोड़ा मैजिक तन्नुवेट्स मन्नु सीरीज और रांजना जैसी फिल्में डायरेक्ट करने के अलावा निलबटे सन्नाटा, शुबमंगल साफधान, हैपी भाग जाएगी और मनमर्जियां जैसे फिल्में प्रिड्यूस भी कर चुके हैं कहने का मतलब ये है कि मीनिंगफूल कांटेंट प्रोसने के लिए जाने जाते हैं इस फिल्म को लिखा है आनंद के साथ लंबे समय से जुड़े रह चुके हिमानशु शर्माने हिमानशु इससे पहले आनंद के लिए तन्नु वेट्स, मन्नु सिरीज और रांशना जैसे फिल्में लिख चुके हैं अब यही जोड़ी शारुक खान के साथ जीरो लेकर आ रही है दोस्तों सवाल है कि जीरो बनाने का आइडिया कहां से आया वकोल आनंद इस फिल्म का आइडिया उन्हें 2012 में रितिक रोशन के फिल्म कृष्ट 3 को देखकर आया उन्हें उची दिवारो बिल्डिंगों से कूता देशी सूपर हीरो अच्छा लग रहा था लेकिन कसक थी कि ये सब अपना नहीं है कहीं से लिया गया है वो इसी तरह का कुछ खालिस तेसी पन्ने के साथ बनाना चाहते थे इसी समय उन्हें आइडिया आया कि क्योंने एक कहानी किसी बोने की नजर से दिखाई जाए सबसे पहले इस फिल्म के लिए सल्मान खान को अप्रोच किया गया था बात नहीं बनी तो इसे शारुक के साथ बनाने का एलान कर दिया गया अब बनकर तयार है और रिलीज होने की रात आक रही है शुरुआत में इसके कई नाम सामने आये थे जैसे के ट्रीना मेरी जान, बोना, बववा, बुटका, आधी-आधी लेकिन मेकर्स को लग रहा था कि ये सारे ही नाम मिस्लीडिंग लग रहे है इससे लोगों को लगेगा कि ये कहानी सिर्फ शारुप के किरदार के इद गूम रही है जबकि फिल्म इसके ठीक उलट है इसलिए इसका नाम रखा गया जीरो सीरो के माध्यम से ये बताने की कोशिश की जाएगी परफेक्ट होना ज़रूरी नहीं है कई लोगों को उनका अधूरपन ही पूरा करता है और सब मिलाकर जीरो दो इंपरफेक्ट लोगों की परफेक्ट लव स्टोरी है दोस्तों बात करते हैं आ कब रही है दोस्तों ये फिल्म 21 दिसंबर को रिलीज हो रही है और वहीं ये तारीक बहुत ही लकी मानी जाती है बॉक्स आफिस के हिसाब से पिछले कुछ सालों से आमिर खान ने ये तारीक हत्या कर खुब पैसे कमाए है पिछले साल सल्मान खान इसी वीक में आकर अपने करियर की सबसे बड़ी फिल्म दर्शकों से क्रिस्मस गिफ लेकर आए है ताइगर जिन्दा है साम तो सुना ही होगा ये सल्मान के करियर की सबसे बड़ी फिल्म है अब इसी तारीक पर शारुक आ रहे है शारुक खान की फिल्म जीरो चर्चा में है चर्चा की सबसे बड़ी वज़े ये है कि इस फिल्म में शारुक खान ने पोने की भूमी का निबाई है इससे पहले तीनों खान में से ये काम किसी ने नहीं किया था ऐसे में जायर है कि तकनीकी लिहास से ये फिल्म शारुक खान के लिए चैलेंजिंग रही है क्योंकि उन्हें तक्नीक द्वारा ही छोटे कद में दिखाया जा रहा है। का स्वागत है बॉलिगराद के गल्यारे में जीरो के सामने खड़ा है एक और महायोधा जिसका नाम है यश। यस के फिल्म केजीफ को कर्नट की बाववली कहा जा रहा है। केजीफ माने कोलार गोल्ड फिल्ड्स लंबा नाम भूल जाओ सौटकट केजीफ याद रखो। यह फिल्म कर्नट फिल्म दो पार्ट में आ रही है। पहले पार्ट का टेलर रिलीज हुआ और यूटूब पर धुवाधार देखा जा रहा है। अभी तक 96 मिलियन व्यूज हो चुके हाला कि इन व्यूज से फिल्म की आवकात नहीं आकनी चाहिए। अच्छे टेलर व्यूज और अच्छी ओपनिंग के बाद ठक साफ हिंदुस्तान तीसरे दिन बारभरा कर बैट गई और केजियप का मुकाबला टेलर व्यूज के मामले में रिकार्ट तोने वाली जीरो से रहेगा। दोनो 21 दिसम्मर को रिलीज हो रही है। फिल्म के पहले भाग में उसके पैदा होने से बस्पन और गैंगेश्टर बनने तक का सफ़न दिखाये जाएगा। यस के अलावा फिल्म में स्री निदी सिठ्ठी, वसिष सिंभा, बाव बली में राज माता, सिव गामी बनने वाले, रमया कृष्णन और मालविका अभिनास के खास रोल्स है। इसे अब तक की कर्नट की सबसे बड़ी फिल्म के रूप में देखा जा रहा है और माना भी जा रहा है। अब वो बात जिसके लिए फिल्म का टेलर खास है। अन्हेरे में भावता का अहसास कराता टेलर। यस का रोल अगनीपत के अमताब की याद दिलाता है। यस ने दैनिक जागन अकबार से बात कही थी। वो यहाँ पर मैं आपको बता देता हूं। उनके मताबिक पूरे भारत में पांच भासाओं में फिल्म एक ही दिर रिलीज हो रही है। कर्नट, तमेल, तेलगू, हिंदी और मल्यालम। कुछ लोग बाव बली से इसकी तुलना कर रहे हैं। हमको कुछ-कुछ गैंग साफ वासेपूर का फिल आ रहा है। वो भी दो पार्ट में थी। केजियव के डारेक्टर प्रसांद भी महमुली आदमी नहीं है। पैसा भी लगा है। यस का कहना आए कि यह फिल्म बनने में हजार दिन लगे। शूटिंग में डेर्ट सव से दो सो दिन लगे। लेकिन बाकी दिन पोस्ट प्रडक्शन और तैयारी में गई। यानि फिल्म पर वाकिर भारी बहनत की गई है। यस का कहना है कि हमारा मुकाबला छेत्रिय फिल्मों या हिंदी फिल्मों से नहीं बॉल की हॉलिवूड से है। पूरे भारत को एक मानते हैं। तमन्ना ने कुछ इस प्रकार कहा। यह पहली बार है जब मैं रेट्रो गाने पर थिर्की हूँ। इस तरह का बहतरी अन्वो कभी नहीं रहा। यह रेट्रो कैब्रे गाना है। और उनका कहना है कि कर्नट फिल्म केजी फ में रेट्रो नंबर की शूटिंग करने में बहुत मजा है। तमन्ना पुराने गाने जोके नानू, वालिया मीचू के रेट्र वर्जन पर थिर्की। जो निर्देशक राज कुमार की कर्नट फिल्म परोग कारी में दिवंगत विजय नलिता पर फिल्माय गया था। शारुक की जीरो से टगराएगी यस की केजिय अप जिससे दोनों फिल्मों को नुफसान हो सकता है। ऐसा लोग का मानना है लेकिन मेरा मानना है कि इससे दोनों फिल्मों को कोई फर्क नहीं पड़ेगा क्योंकि दोनों एक्टरों की ओडियंस अलग-अलग है। कि कोई फिल्म रिलीज होती है तो बॉलिवुड नहीं हॉलिवड फिल्म भी साउट के सामने पानी कम चाय साबित होती है। हाली में रिलीज ठक साफ हिंदुस्तान जिस तरह ज़्यादा इस्प्रीन प्रहिज होने के बाद भी अपनी कमाई को लेकर जद्दो जहद कर रही है। बाववली से देश दुनिया में जम कर सुल्कियों में आये प्रभास और राणा दगुबत्ती की सांदार सफलता से प्रभावित हुए कंड़ट फिल्मों के हीरो यस भी अपनी एक धमाकेदार फिल्म केजियब के साथ आ रहे है। फिल्म की पूरी टीम का कहना है कि उनकी ये फिल्म एक अलग तरह से बाववली के अस्तर की। फिल्मों की जहला क्या इस्टाइन नजर आ रही हो तो कोई हैरत की बात नहीं है क्योंकि मैं और मेरे फिल्म के निदेशक दोनों ही अमताब बच्चर के बहुत बड़े फैन हैं। बस मेरे आज़ पास कोई हिंदी नहीं बोलता इसलिए आदत छूट गई है लेकिन मुझे आमिताब के फिल्मों के तमाम डायलाग जमानी आद है। इन दिनों बॉलीबुड की कई बड़ी फिल्मों के लेकर जबर दस चर्चाएं हैं। इन खान की अग तक की सबसे बड़ी फिल्म सावित होगी। यह भरोसा उन्होंने सोचल मीडिया पर एक फालोवर से बात करते समय दिखाया। उन्होंने एक सवाल का जवाब देते हुए बताया कि उन्होंने फिल्म को लेकर काफी बहनत किये। ऐसे में से 350 करोण का आकड़ा पार करने में फिल्म कोई परेसाई नहीं होगी। उनका कहना है कि मुझे फिल्म बनाते वक्त काफी मजाया। और मुझे भरोसा है कि और्डियंस भी उतना ही इंग्जॉय करेगी। बता दें कि फिल्म का बज़ड लगवद 200 करों माना जा रहा है। आनंदियर राय के निंदेशन में बन रही इस फिल्म में शारुक के साथ कैटना कैप और अनुस्का सर्मा मुख किरदारों में होगी। ट्रेंट परणिदों का मानना है कि बज़ड का ज्यादा हिस्सा वो म्यूजिक, सैटलाइट्स और जिस्टर वाइट्स बेश कर ही निकाल देंगी। फिल्म 21 दिसम्बर को रिलीज होने है। तो चलिए बात आगे जाने, फिल्म से जुड़ी कुछ ऐसी ही दिल्चस्त बाते हैं। फिल्म का टाइटल जीरो रखा गया है। आनव यर्राय ने कहा कि हर इंसान में एक अधूरा पन होता है। मैं उसे सल्वेट करना चाहता हूँ। मैं जीरो को सल्वेट करना चाहता हूँ। इसलिए फिल्म का नाम जीरो है। जीरो फिल्म की कहानी क्या है। मेरार कर रहने वाला 38 साल का एक आदमी है। हाइट में साड़े 3-4 फुट के करीब। इसलिए कुवारा है और शादी के लिए परिशान है। नाम है बववा। दिल्ली के एक मैरेज वीरो वाले के साथ साधी के लिए लगातार कनेक्शन बनाए हुए है। एक बार उसे एक लड़की की फोटो दिखती है। और वो दिल्ली आ जाता है। इस लड़की का नाम है आफिया। वो फिसकली हैंडिकैप माने बेकलाब। चलने फिरने बात करने में उसे परिशानी होता। बववा पहले उसे देखकर हिचकता है। लेकिन बाद में उसे प्यार हो जाता। उसे लगता है कि उसकी जिन्दगी में कोई बरावरी काया है। क्योंकि आफिया वीलचेर पर है। और बववा ख़ए रहने पर उसकी हाइड तक आ जाता। यहां तक सब ठीट है। फिर सीन में इंट्री होती है इंडिया की मश्रूर हिरोईन की। इनका और बववा का कोई शीन होता है। और सब कुछ उलच जाता। क्यों कैसे क्या। यह सब हमें सिनेमा घरों में जानने को मिलेगा। टेलर के लास्ट इन में बववा कहते हुई सुना जाता है। कहानियों में सुना था कि महबत में आसिक चांद तक ले आते है। साले को हमने यह बात स्रिस्णी ले ली। और इस दौरान इस्क्रीन पर एक रॉकेट धरती छोड़कर आस्मान की ओर बढ़ता हुआ दिखाई पड़ता है। इस सवा तीन मियट के टेलर में हमें नाज गाने से लेकर कमेडी और लार्जर देन लाइफ टाइप लव स्टोरी दिखलाई पड़ती। फिल्म का टेलर आप देखकर इसका अंदाजा लगा सकते। जीरो बनाने का आइडिया कहां से आया। बागावल आनंद इस फिल्म का आइडिया उन्हें 2012 में रितिक रोशन के फिल्म क्रिस्ट्री को देखकर आया। उन्हें उची डिवारों, बिल्डिंगों से कूटता देशी सुपरहिरो अच्छा लग रहा था। लेकिन कसक थी कि ये सब अपना नहीं है। कहीं से लिया गया है। वो इसी तरह का कुछ खालिस देशी पने के साथ बनाना चाहते थे। इसी समय उन्हें आइडिया आया कि क्यों न एक कहानिक किसी बाउने की नजर से दिखाई जाया। सबसे पहले इस फिल्म के लिए सल्मान खान को अप्रोच किया गया था। बात नहीं बनी तो इसे शारुक खान के साथ बनाने का ऐलान कर दिया। अब बनकर तयार है और रिलीज होने की राह ताक रही। शुरुआत में इसके कई नाम सामने आये थे। जैसे पैटिरा मेरी जान, बाउना, बौवा, बुटका, आधियाद। लेकिन मेकर्स को लग रहा था कि ये सारे नाम मिस लीडिंग लग रहे। इससे लोगों को लगेगा कि ये कहाने सिर्फ सारुक के किरदार के इदगित घूम रही है। जबकि फिल्मिस के ठीक उलट है। इसलिए इसका नाम रखा गया जीरो। जीरो के माध्यम से ये बताने की कोसित ही गई है। परफेक्ट होना जरूरी नहीं है। कई लोगों को उसका अधूरापन ही पूरा करता है। सब मिलाकर जीरो दो इंपरफेक्ट लोगों की परफेक्ट लब स्टोरी है। करनट की बाववली और शारुक खान की जीरो में टकर होने जा रहा है। मेरा मानना है कि शारुख खान की जीरो को इससे कोई नुक्षान नहीं होगा क्योंकि दोनों का अपना फैन फाइलोइंग है और दोनों के दर्सक वर्क अलग-अलग क्लास से आते हैं के जीरो को कर्नड के बाववली के रूप में क्यों देखा जा रहा है क्योंकि इस फिल्म को बाववली के तर्ज पर बनाया गया है सल्मार खान की अपनी आउडियन्स है, जिससे सारुक खान को बहुत ही ज़्यादा फायदा होगा, क्योंकि किसी भी फिल्म में सल्मार खान का होना, मतलब बाक्स आफिस कलेक्शन में एक प्रकार से सुनामी आना, लोग का मानना है इन दोनों फिल्मों से, फिल्म इंडिस्ट को तीन हजार करोन का फायदा तो जरूर होगा दी, फिल्म केजी एफ और शारुक खान की फिल्म जीरो का इस बार क्लैश होने जा रहा है, दोनों फिल्म में 21 दिसंबर को सिनेमा घरों में दस्तक देने वाली हैं, ऐसे मैं फिल्म केजी एफ से जुड़े फरान अक्तर और फिल्म केजी एफ के दूसरे ट्रेलर लांच पर फिल्म निर्माता रमेश सिद्वानी ने शारुक खान की फिल्म 0 के साथ होने वाले क्लैश को लेकर कहा, कि इस फिल्म को जितनी स्क्रीन मिलनी चाहिए, उतनी स्क्रीन मिल जाएंगी और भारत में धेरो इस्क्रीन हैं, इस मौके पर ये भी कहा कि इस फिल्म को रजनी कांत और एक्षा कुमार की फिल्म टू पॉइंटों के बरावन स्क्रीन नहीं मिलेंगी। इस मौके पर रिते सिद्वानी ने ये भी कहा कि ये फिल्म उनके लिए एक बड़ा अफसर है। जो कि दक्षर भारत में उनकी फिल्मों के द्वार खोल रही है। वहीं इस मौके पर परानकतर ने ये कहा कि इस फिल्म का कंटेंट ही दमदार है, फिल्म का कंटेंट इसका यूएसपी है, जैसे कि एक बच्चे से उसकी माँ वचन लेती है, कि वो मरते वक्त सबसे शक्ति शाली और पैसे वाला होकर मरेगा, जो कि बहुत ही पावरफुल है, गौर्टालवय की फिल्म KGF में दक्षर भारत के सुपरिस्टार यश्की मुख्य भूमिका है, वहीं इस फिल्म से मिस इंडिया में भाग ले चुकी श्री नेदी शेटी ने डेब्यू किया है, ये फिल्म 21 दिसमबर को रिलीज होगी, इस फिल्म को पांच भासों में रि पस्तुत करने का तै किया, दोस्तों, आज हम अपने इस नए वीडियो में बात करेंगे रिलीज हुई फिल्म KGF के रिव्यू को लेकर, मूवी को इतना पसंद क्यों किया जा रहा है, और वैसे देखा जाए, तो कही ना कहीं KGF के रिलीज होने की वजए से, जीरो के बॉ स्टार्स नजर आते थे, 80 और 90 के दशक में इस तरह की फिल्में खूब बनती थी, इंसानियत के दुश्मन, मर्द, गंगा, जमना, सरस्वती, बदले की आग जैसी, बी ग्रेट फिल्मों का ने केवल बजट बड़ा हुआ करता था, बलकि इस पे अमिताब बच्चन और ध घरमेंद्र जैसे सितारे भी नजर आते थे, 2018 में आस्चर्य जनक रूप से इस तरह की फिल्में फिर देखने को मिली, सल्मान खान की रेस्त्री, आमिर खान की ठक्स ओफ हिंदस्तान के बाद, कोलार गोल फिर्स, KGF चैप्टर फर्स भी इसी श्रेणी की फिल्म है, और य दूसरी और राजा कृष्णा अपपा, बेरिया और रोकी का जन्म होता है, मुंबई की गलियों में रोकी पलता बढ़ता है, लगभग 10 साल की उम्र में उसकी मा गरीबी के कारण दम तोर देती है, लेकिन वो मरने से पहले अपने बेटे रोकी को कहती है, कि तो गरीबी मे भले ही पैदा हुआ हो, लेकिन मरना अमीरी में, मा की बात को रोकी गाट पान लेता है, और अपराद जगत में एक बड़ा नाम बन जाता है, दोस्तों रोकी एक तूफान की तरह है, और यदि उसके दुश्मन आग है तो वो पेट्रोल है, और उसके एक मुक्के में इतना दम है कि किसी को जमा दे तो वो सेक्डों फीट उचल जाए, और पचीस-पचास मुस्तंडों के लिए तो वो अकेला ही काफी है, पल भर में वो लाशों का धेर बिछा देता है, रोकी की तारीफ सुनकर उसे बैंगलोर बुलाया जाता है, और गरूडा नामत बदमाश को म मारने में नाकाम्याब रहता है, और फिर वो कोलार जाकर उसी के घर में उसे मारने का फैसला लेता है, गरूडा का अपना इतिहास है, उसके पिता का बड़ा सामराज्य है, जिस पर कहीं लोगों की नजर है, दोस्तों निर्देशक प्रशान नील ने ही कहानी लिखी है, औ और उन पर बाहुबली और गैंक्स ओफ वासिपूर का प्रभाव नजर आता है, बाहुबली की तरह जहां गरूडा का परिवाद सोने की खदान पर हक जमाने के शडियंत्र रश्ता है, तो वही गैंक्स ओफ वासिपूर की तरह फिल्म का मिजाज रखा गया है, कोलार में एक अलग ही दुनिया नजर आती है, जहां मजदूरों पर जुल्म कर उनसे काम कराया जाता है, वो ये जुल्म क्यों किया जाता है, इसका जवाब फिल्म में नहीं मिलता, इस फिल्म में लीड रोल निभाया है यश ने, यश अपनी रोमैंटिक हीरो की इमेज से बाहर नि में उसके कई स्टाइलिश शॉट नजर आते हैं, वो स्क्रीन पर नहीं भी हो तो लोग उसकी तारीफ के कसीदे गड़ते रहते हैं, नरदेशक प्रशान नील ने कहानी को सीधे तरीके से कहने के बजाए, खुब घुमा फिराकर अपनी बात कही है, रोकी की कहानी एक प्रशान को बढ़ाता है, शायद प्रशान ने ये जान बूच कर किया है, क्योंकि पूरी फिल्म उन्होंने इसी तरह से बनाई है, प्रशान का दूसरा फोकस एक्शन पर रहा है, फिल्म में हिंसा की भरमार है, हर दूसरे मिनिट मार काट मचती रहती है, गाजर मूली की तरह लोगों को काटा गया है, हतोडा, चैन, चाकू, रॉट, तलवार, फावडा से खून बहाने से मन नहीं भरा, तो बंदूक और मशीन गन का इस्तिमाल भी किया गया है, और दोस्तों एक्शन का ये ओवर्डोस, कहानी, स्क्रिप्ट, एक्टिंग पर भी भारी पड़ फिल्म की कलर स्कीम बेहत डार्क है, ब्राउन और ब्लैक कब बहुत ज़्यादा इस्तिमाल किया गया है, ज़्यादतर शॉट्स बहुत कम लाइट में शूट किये गए हैं, स्क्रिप्ट पर ज़्यादतर समय अंधेरा चाया रहता है, बहुत ज़्यादा कर्ट्स लगाए और तीन-चार सेकंड से ज़्यादा एक शौट टिकता ही नहीं है, वहीं कलाकारों के गैटप भी इस तरह के हैं कि वो गंदे नजर आते हैं, दोसों जैसे बेतर तिब लंबे बाल और डाडी, काले कपड़े और साथ ही साथ रात में भी आँखों पर काला चश्मा चड़ा दोस्तों, फिल्म दो भाग में आएगी, और अच्छी बात ये है कि पहला भाग एक कंप्लीट फिल्म लगता है, और दर्शक खुद को ठगा महसूस नहीं करतें, कि उन्होंने आदी ही फिल्म देखी है, फिल्म को बहतरीन तरीके से शूट किया गया है, और एडिटिंग केबल पर फिल्म को लुक और टेक्स्चर दिया गया है, और दोस्तों साथ ही साथ फिल्म में खूब डायलोग बाजी भी है, जैसे कि इफ यू थिंक यू आर बैड देन आइम यूर डैड और वही दूसरा डायलोग है, हाथ में मचली लेकर मगरमच को पकड़ने के लिए लेकिन मगरमच को मचली नहीं हाथ पसंद है, तो दोस्तों कुछ ऐसे ही धमाकेदा डायलोग सुनने को मिलते हैं, लार्जर देन लाइफ किरदार में यश बेहत जमे हैं, वो स्टाइलिश लगे हैं, एक्शन बढ़िया किया है और किसी हीरो की तरह नजर आए हैं, तो वह किनेमा घरों में पहुंच गई है, और सिर्फ हिंदी पट्टी ही नहीं, दक्षिन भारत में भी फिल्म को लेकर काफी उत्सा है, मगर साउत में जीरो का सफर आसान नहीं होगा, क्योंकि इस शुकरवार 21 दिसंबर, तमिल, तेलगू और कन्नर भाशाओं की कुछ बड़ी फिल्म में रिलीज हुई है, और जिनकी काफी चर्चा भी रही है, जीरो देश भर में 5965 स्क्रीन्स पर रिलीज की गई है, जिन में से 4380 स्क्रीन्स भारत और 1585 ओवर सीज के लिए एलोट की गई है, आनंदेल रोय निर्देशित जीरो में शारुक के साथ कैट्रीना कैफ और अनुषकर शर्मा लीज रोल में थे, मोहमत जीशान आयू फिल्म में शारुक के किरदार बहुआ सिंग के साइड की कर रोल निभा रहे हैं, साउत में जीरो की सबसे बड़ी टक्कर मारी टू से होने जा रही है, जसमें धनुष लीज रोल में है, बालाजी मोहन निदेशित फिल्म में साई पल्लवी फी में लीड रोल निभा रही है, मारी टू को लेकर तमिल भाशी दर्शकों के बीच का फी हाइप बनी है, ये 2015 में आई मारी का सीक्वल है, और ये एक एक्शन कॉमेडी फिल्म है, और इस फिल्म में धनुष के कैरेक्टर का नाम मार दोस्तों साउथ में जीरो के सामने दूसरी बड़ी रिलीज केजी एफ चैप्टर वन भी है, जो कर्नड फिल्म है, जिसे तमिल तेलगु मल्यालम और हिंदी में भी रिलीज किया गया है, प्रिशान नील निर्देशित फिल्म में यश्ट ने लीड रोल निभाया है, ट्र स्क्रीन्स पर रिलीज की गई है, जबकि कनड तेलगु में 400, तमिल में 100 और मल्यालम में 60 स्क्रीन्स पर उतारी गई है, दोस्तों हाल ही में साउथ सिनेमा की कुछ फिल्मों ने घरेलू और ओवर सीज में बहतरीन बिजनेस किया है, प्रश्नी कांत और रक्षे कुमार की 2 तमिल सिनेमा की फिल्म है, जिसे हिंदी और तेलगु में भी रिलीज किया गया था, ये फिल्म घरेलू बॉक्स ओफिस पर अब तक 400 करोड से अधिक का कारोबार करके दूसरी सबसे बड़ी भारतिय फिल्म बन चुकी है, और वहीं सिर्फ हिंदी में फिल्म ने 180 करोड से अधिक जमा कर लिए हैं, दोस्तों आज हम इस नए वीडियो में बात करने वाले हैं, जीरो के जीएफ और मारी टू के तीसरे दिन के बॉक्स ओफिस कलेक्शन की, 21 दिसंबर 2018 को ये तीनों फिल्में एक साथ रिलीज हुई थी, जिसमें से के जीएफ और मारी टू का ओपन नहीं मिल पाई, तो वहीं बात करें के जीएफ और मारी टू की, तो बजट के हिसाब से देखा जाए, तो इन दोनों फिल्मों को बढ़िया रेस्पॉंस मिल रहा है, क्रिटिक्स ने भी इन्हें अच्छी रेटिंग दी है, सबसे पहले बात करते हैं कन्नट फिल्म के रोल प्ले किया था, फिल्म को वर्ल्ड वाइट तीन हजार स्क्रीन्स पर और चार भाशाओं में रिलीज किया था, फिल्म को मिले अच्छे रियक्शन की वज़े से इसकी स्क्रीन्स को बढ़ा दिया गया है, फिल्म ने पहले दिन करनाटका से 28 करोड, हिंदी से 4 करोड औ इसको दूसरे दिन भी मिला और फिल्म ने 45 करोड का कलेक्शन किया, जो कि अब तक का किसी कन्नड फिल्म का सबसे हाइस्ट कलेक्शन है, बात करे फिल्म के थर्ड डे कलेक्शन की, तो ये फिल्म आगे बढ़िया कलेक्शन करेगी, वीकेंड पर संटे का फायदा भी इसे जरूर मिलेगा, दोस्तों अब अगर बात करें मारी टू की, तो इस फिल्म ने अपने बजट के हिसाब से अच्छी ओपनिंग दी है, ये एक एक्शन फिल्म थी, तमिल सूपरस्टार धनुष की इस फिल्म को बालाजी मोहन ने डायरेक्ट किया था, फिल्म को 25 स्क्रीन प देखने को मिला, और इस फिल्म ने अपने पहले दिन 15 करोड का ओपनिंग कलेक्शन किया, जबकि फिल्म ने अपने सेकंड डे कलेक्शन में 13 करोड बटोरे, जो कि काफी बढ़िया रहा, बात करें फिल्म के वर्ल्ड वाइड कलेक्शन की, तो फिल्म ने अब तक 30 करोड क कलेक्शन कर लिया है वीकेंड में संदे का फाइदा भी इस फिल्म को मिल सकता है और अब बात करें हमारे शारुक खान की जीरो की जिसकी चर्चाओं का बाजार गरम तो था लेकिन फिल्म कुछ जादा कमाल नहीं कर पाई फिल्म से उम्मीद की जा रही थी कि ये फिल्म ओपनिंग रिकोर्ड बनाएगी लेकिन ऐसा हुआ नहीं पब्लिक ने जीरो को अच्छा रेस्पॉंस तो दिया लेकिन क्रिटिक्स ने फिल्म को बहुत एवरेज रेटिंग दी और जिससे इसके कलेक्शन में गिरावट देखने को मि फिल्म को पब्लिक ने तो अच्छी लेकिन क्रिटिक्स ने एवरेज रेटिंग दी है और जिस वजए से इसके सेकंड डे कलेक्शन में बिल्कुल जादा उच्छाल नहीं देखने को मिला फिल्म को 5000 स्क्रीन पर रिलीस किया था जीरो ने दूसरे दिन भी 20 करोड तक का ही क कलेक्शन की तो फिल्म ने वर्डवाइट पहले दिन 58 करोड का कलेक्शन किया था जो की अच्छा साबित हुआ बात करें फिल्म के थर डे कलेक्शन की तो वीकेंड पर शायद इस फिल्म को संडे और क्रिस्मस का बेनेफिट मिल जाए जिससे की फिल्म के कलेक्शन में 21 दिसंबर 2018 को रिलीज हुई थी और आज हम जानेंगे उन सभी फिल्मों के रिव्यू और बॉक्स ओफिस कैलेक्शन के बारे में 21 दिसंबर 2018 को जीरो मारी 2 अंतरिक्षम 9000 की MPH, KGF जैसी अलग अलग जोनर की फिल्में रिलीज हुई है और इनमें से कुछ फिल्में बड़े बजट की हैं तो कुछ छोटे बजट की इनमें से बॉलीवुड की जीरो और कन्नट फिल्म इंडस्ट्री की KGF बड़े बजट की फिल्में हैं जबकि तमिल फिल्म इंडस्ट्री की मारी टू और तेलगू फिल्म इंडस्ट्री की अंतरीक्षम छोटे बजट की फिल्म में थी. तो आईए इस वीडियो में जानते हैं कि फिल्मों के पहले दिन के रिव्यू और बॉक्स ओफिस कलेक्शन क्या रहा? सबसे पहले बात करते हैं बॉलिवुड के किंग खान यानि की शारुक खान की जीरो की जो 200 करोड के बजट वाली फिल्म थी दोस्तों फिल्म ने लोगों को एंटर्टेन तो किया है और ये फिल्म लोगों को पसंद भी आई है और इसी के साथ पब्लिक इस फिल्म में शारुक खान, केट्रीना कैफ और अनुशका शर्मा की एक्टिंग की काफी तारीब कर रही है और ये फिल्म थेटर्स में लोगों को लाने में कामियाब रही और फिल्म को आनंदेल रोय ने डायरेक्ट किया था और इसे दुनिया भर के 6,000 स्क्रीन्स पर रिलीज किया गया है फिल्म को क्रिटिक्स की तरफ से जादा अच्छे रिव्यूज नहीं मिले हैं लेकिन फिल्म लोगों को पसंद आ रही है और फिल्म को क्रिटिक्स ने 3.5 स्टार दिये है वहीं बात करें फिल्म के पहले दिन के बॉक्स ओफिस कलेक्शन की तो फिल्म ने इंडिया में 25 करोड का कलेक्शन किया है वहीं बात करें फिल्म के वर्लड वाइड कलेक्शन की तो फिल्म जीरो ने पहले दिन 58 करोड का कलेक्शन किया है जो की एक record है और अभी आने वाले संडे का इस फिल्म को कितना फाइदा मिलेगा अब ये तो वीकेंड के बाद ही पता चलेगा अब दोस्तों बात करते हैं कनड फिल्म केजियेफ की तो फिल्म का बजट 80 करोड था और फिल्म को लोगों ने काफी अच्छा response भी दिया है फिल पर बेस्ट ये फिल्म 80 की फिल्मों की आद दिलाती है जिसमें कनड सूपरस्टार यानि की यश ने लीड रॉल प्ले किया है और ये फिल्म अब तक की कन्नड फिल्म इंडस्ट्री की सबसे जादा कमाई करने वाली फिल्म बन गई है और अभी फिल्म का फिर्स पार्ट रिलीज हुआ है और इसका सीक्वल भी आना बाकी है KGF को इंडिया में 2460 सिनेमा घरों में रिलीज किया गया था और इस फिल्म को क्रिटिक्स ने 3.5 स्टार दिये है ये फिल्म लोगों को भी काफी पसंद आई है KGF ने इंडिया में पहले दिन 13 करोड का कलेक्शन किया जबकि वर्ड वाइट पहले दिन इस फिल्म ने 2 करोड का कलेक्शन किया और फिल्म का पहले दिन का टोटल बॉक्स ओफिस कलेक्शन 15 करोड है जो कि डब्ड फिल्म होने की वज़े से बहुत बड़ा है दोस्तों वहीं अगर बात करें तेलगू फिल्म इंडस्ट्री के सूपर स्टार धनुष की फिल्म मारी 2 ही जो कि मारी का सीक्वल है फिल्म मारी काफी हिट रही थी और इस फिल्म को बाला जी मोहन ने डायरेक्ट किया था ये एक एक्शन कॉमेडी फिल्म थी जिसे लोगों ने काफी पसंद किया है फिल्म को क्रिटिक्स ने 3.5 स्टार दिये है टॉलीवुड में एक साथ 4 फिल्म में रिलीज हुई है जिसका असद इस फिल्म के कलेक्शन पर बड़ा है और फिल्म ने पहले दिन 41 लाग का कलेक्शन किया है जो कि एवरेज है लेकिन अभी ये सिर्फ तमिल में ही रिलीज हुई है और अभी इसका हिंदी डब्ड रिलीज होना बाकी है वहीं बात करें तेल्गु फिल्म अंतरिक्षम 9000 KMPH की तो ये एक साइंस फिक्षन फिल्म थी जिसका डायरेक्षन संकल्प रेडी ने किया था इस फिल्म में तेलकु सूपरस्टार वरुन तेज लीड रोल में थे और इस फिल्म को भी लोगों का मिला जुला रेस्पॉंस मिला है फिल्म को भी टॉलीवुड में एक साथ चार फ बॉक्स ओफिस कलेक्शन किया है जो की काफी बढ़िया है अंतिरिक्षम फिल्म का कॉंसेप्ट लोगों को पसंद आया है लेकिन फिल्म पर एक साथ चार फिल्में रिलीज होने से असर पड़ा है लेकिन इसकी भी हिंदी डब वर्जन रिलीज होना अभी बाकी है मेरे सिकें तो चंदी सी मेरे शो मिस्स हो रहा है अए अए हुम तो वही थी ना चुट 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 मिले थे आपकी बदल गई पता है मेरी और है मैं तुम्हारे वज़े से मैंने जीरो देख लिए और मैं अभी आपको बहुत बड़ा थेंक्यू बोलना चाहता हूं कि आपकी बज़े से मैं जीरो देखने वाला था पर केजिए अब देख्या है मजा आगया देख्या क्या मोई वट्टा मोई यस का यस ने फार दिया भाई आग लगा दी मैं भी देखने वाल थे लेकिन किस्मत की बात होती है बाकि जीरो बहुत यह जादा अमेजिन मूई पता है इतने टाइम बाद में SRK कितिनी बढ़ी बढ़ी दीखिय गए मैं SRK का मैं पुड बहुत बड़ा पैनो लेकिन SRK के बात अगर मैं किसी का पैनो तो YES का पैनो बहुत बढ़ा yes क्या किया एक्पिं किया फार रला यार घजर मजा आ गया वैसे क्या क्या खासत है 0 बत एक अलगी चीज देखने को मिली है और उस मुवी में यार, एक सच बात बताओ, शायद यश ने जो भी आक्टिंग करे होगी, मैंने मुवी नहीं देखी, लेकिन अगर कम पारिजन किया जाए, तो जिस तरीके से ऐसाब के एक कारेक्टर के अंदर गुसा है, वो शायद यश गुस पाता है? गुस पाता है यानी गुस पाता है अलग चीज है, लेकिन दोना अलग अलग बाते हैं, लेकिन सबसे बड़ी बात है कि शारुखान बॉनावना और यस गुंडा, एंटी हिरो टाइप, लंबी लंबी दाड़ी, बड़े बड़े बाव लोग जब हातों बं सिट्या बसके हैं बाई लोग पागल होगे उसे लेखें, एसा अलग देखकर ऐसा महाँ कुछ मूवी लेए बिल्कुल हूआ लोग तो पागल होगे इतनी ज़ादा होड़ें और पता है, सबसे ज़ादा सिस्पेंस वाला सिंग वही वही था रोकेट का था और जब इसा अलगी है, ऐसा अलगी है, तो महीतर समझाने की कौशिश कर रही हूँ, क्या बात है, क्या बात है, यार देखनी पड़ेगी, लेकिन, KJF में दिल रूट लिया मैंना, मैं तो जाई KJF ली थी यार अब देखने, जीरो चल गई, पता है सबस्पेंस कूलू हूँ पर क्या बात है, जीरो ना? तो मैं देखने हैं, तो मुझे बतादो ना, पर स्टोरी मत बतादो, कुछ मेल में चीज बतादो, जिसे मैं खुश हो जाऊं ताकि मन में में मलानना रहें कि में जीरो नहीं निरीक पाया अच्छा, ये बताओ, सब से जादा इस साइस्पेंस के स् हाँ, अभे दियॉल, अभे दियॉल भी था इस मूवी में, वो उनके वाल्फिंगा रोल अदा कर रहे थे बंदब, शावुफान से कैटिना कैफ सेट नहीं की फिल में? थोड़े टाइम के लिए, जादा नहीं, अभे दियॉल के पाद और अनुष्का शर्मा? को बता दूं की, मतलब, केट्रीना का रोल उसमें ऐसा था, बहुत बड़ी सूर्स्टार दिखाई गई है अभीता कुमारी बट पॉइंट क्या था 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 थोड़ा में अंगर से अधूरी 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 सी नहीं की बहुत जादा तो उसे पूरा अवेदेवल ने किया? पूरा अवेदेवल ने किया, बहसा भी ने बहुत सकती अच्छा यह बता, अनुष्का शर्मा क्या सीन था? अनुष्का शर्मा एक साइंटिस्ट है वह किसके साथ सेट है? अच्छा मेको नाम हमे याद नी आरहा पर तो मैं स्रीडेट देखी ती दिसमें वाइड लाइड फॉत्टोग्रफर था अर्मातोर बिल्कुई मैं को नाम हमे याद नी आरहा था उनी के साथ मुझा शारूचं के साथ कौन सेट था? मुझे जानना है यार चारुकान के साथ कोई भी से पीता नहीं Anushka नहीं के परिणा केप्रिणा अपनी अलग सुनिया पतादी हां मैपको बता अब कि एसार के पागल था Babiita Kumar के लिए चागा था थोड़े टाइम के लोंके उनकी केमिस्ट्री आई थी लेकिन इसना बड़ा भी नहीं, यह उसे शादी हो जाया, कुछ ऐता कुछ सीन नहीं था, हाँ लेकिन अनुष्का शर्मा की शादी आर माध्वन के साथ हुई थी, और वो दोनों ही साइंटिस्त है और इतनी बड़ी स्टार कास्टर में अभी एक दीपिगा पादू कोन भी है, शीदेवी, काजो, रानी मुकर जी, अल्या भट, यह क्या लेते हैं? तुम्हें मुवे पहले से देख रहे हैं? यह पढ़ा पहले हैं, मुझे बताया गया था अच्छा मेरी बात सना बवीता कुमारी इसमें एक बहुत बड़ी स्टार रोल अधा कर दिया है तो अववेसी बात है जहां Bollywood का नाम आएगा वहां एक Bollywood actress के साथ, बाखी Bollywood सतार भी तो दिखाएंगे ना यार तो उसमें दिंपिका, श्रीदेवी, आलिया भट और करिष्मा कपूर को भी दिखाया गया है और वो सब क्यांवे रोल ही थी थी और एक वो कॉंसा इंसान है जो हमेशा क्या नाम है कई फिल्मों उसमें दोस्तों का रोल भी आता किया वैस पुल्म है जिशा नहीं उसका क्या सीवना था उसको मुझे जाने का बहुत तो आपने देखाएगी वो जादा जर जाना ही दोस्ती के रोल के लिए जाए हम गांजना उठा की देखले है और भी बहुत सारी मुवीज तो उसमें इसका उतम बला उसका उसका उतमा तोस्ता आपम है बलिकुल वो अमैशा से अच्छा दोस्ता कर दारी मीवाता है इस बाइब बहुत अच्छे दोस्ता करदारी मी भाता है यालि कि Zero देखनी पडेगी वैसे आपका क्या खालेगी Zero first day collection कितना कत्पायगी all over India न ब प्रोब इंडिया दी, और वर्वर्ड, किता कर पाएगी? यार, विज़ दीस कचिस करोर विज़ कचिस करोर, बस दो सब करोर लगा कि बीस कचिस करोर जादा भोलो मत अपना बताओ, क्या देखा है, मेंको भी तो कुछ बताओ के जी अपना पहला कि इसमें एस है, कंड़ का सुपरस्टार है वो उसे जहादा है वो इसमें आपने आपने आप में इक अलग चीज है पहली बाद उसके अपोजिटर Shri Nidhi Shetty क्या रूट लंकिया उफ और इन सबसे बड़ी बात उसमें, महनी रूट का ओ, क्या गली गली मजा आगा देखे मुझे चीज पूछनी है, क्या? तुमने अभी बोला Shri Nidhi Shetty मुझे सथ बताओ, ट्रोइलर देखे क्या लगाता है, यश के अपोजिट महनी रूट है मुझे अफने इन रूट है, मुझे पूट रहा है मुझे जँ तो बांनी, याज September समें और गणर जाएं कि याड़ी सब टोब लागाさん भोजे अफन्य वह भी तो इन जए भी है भिजय सोंने, मुझे रहा नहीं सब कहोँ सब लोग करना चाहा लाद thought वराई को खत्म करता है, बुराई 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 को खत्म करता है, बुरे लोगों को खत्म करता है, बुरे लोगों को खत्म करता है, बुरों को खत्म करता है, बुरों को खत्म करता है, बुरों को खत्म करता ह हां तो हमाने ही लहाMoon करता है तुजे लोगों के साथ चलनाहे। लोगों के आगे हैं तो इसकी माने ही रहा है। तो ऐसके फुछ निया है कि ए तो करे स और के फूद भर किरे ना हदा हम दुगा पटाहिं मतार सकते ही कि हम पूरी ना पीडियर रूर्ल करना चाला। जैसे बहुवली का इंतिजा करे थे हम लोग, बहुवली का second part कब आएगा, एक ही दिन में जो वी देखके निकल रहा है, वो यही कह रहा है कि इसका second part, second chapter कब आएगा यारू किसमत की बात है, हाँ, किसमत की नहीं मैं मान रियू कि chapter 2 आएगा, अब जीरो का बन पाएगा नहीं, बढ़ क्या कोता बन जाएगा, वो भी सकता है जीरो का बन तो नहीं बनेगा, इसना तो मुझे यकीन है अगुल कोई मुवी बहुत जादा आगे निकलती है, अच्छा नाम कमाली थी है, तो इसका second part लो डिमांड करते है, कि हाँ, आना चाहिए हमारी जन्ता डिमांड करते है, आना चाहिए हाँ, यह तो आने वाला वक्त ही बताएगा, लेकिन, केजी अपका second part आएगा यह तो अभी से तैह है हभू, मैं आपकी बात मान रहींगी, तो आपने budget पूछा था मेरी मुवी का, जीरो का क्या पेच्छा है मेरी budget से आपकी कहा है, इसमें इसका budget 80 करोण है, लेकिन हो सकता है कि यह शारू खान के बारावर पहले दिन में इतना ना कमा पाएगा लेकिन कमाएगी अच्छा अपने 80 करोण के साब से, और हो सकता है कि यह, लेकि ना मुवी देखोगी ना, 80 करोण में 800 करोण का रुमा का है वो सकते 800 करोण ना कमाएग पर, 800 करोण यह समाथ है मैं अपकी बाद समाज रही है, आप बोल रो की 80 करोण में, ठीक है, लेकिन देखो, जो 200 करोण रुपे हमारी दीरों में लगे हैं क्योंकि जादा से जादा पैसे तो, शारुख हन को उनके करेक्टर में दिखाने की में लगे है VFX को लेकर, camera editing, सब कुछ, क्योंकि किसी को गोना दिखाना को इसान काम तो नहीं है उसके लिए बहुत सारे VFX रही है इसमें VFX बहुत अचा इस्तिमाल किया गया है 60s और 70s के इंडिया दिखाया गया है बहुत 80 करोड खच है से कुछी चीज पे पुरान इंडिया दिखाने के लिए और इसके action scenes पे जब आप देखोगी ना आप खुछ समझ में आजाएगा ना आप जीरो को परागाओगी ना KGF को मैं बूरा तो मैं बोली नी रही हूँ बात यह है बोलो क्या बोल रही हूँ आप मुझे बोल रही हूँ आप उसी करोड का बजट लगाए ठीक है मैं मान रही हूँ लेकिन VFX इतने हाई-level कर ही नहीं उंडे शायर क्योंकि किसी को पूर्ना दिखाना याद VFX में सारा काम सराज सेंसा बगरा सब इसी मिला रहा है यह भी तो सोचो अब आखरी में बात यह है रवनम कि मैं तो Zero देखने जा रहा हूँ लेकिन कंती सी KGF देखाया तो इम चीज मेरे साथ हूँ है हाँ लेकिन आप भी अच्छा बोल रही हो कि वो Zero अच्छी है मैं भी अच्छा बोलों केजी अच्छी है तो तो अपने अच्छी है और अपने अपने हिसाब से कमाएंगी और हिट भी लेकिन देखने बड़ा सवाल है कि चप्टर 2 तो आएका केजी अपका क्या जीरो का वनपाट आएका इसना है दोस्तों मुझे तो लग रहा है जिस तरी कि इस जीरो को सब डिमांड में ले रहे हैं तो मुझे आप लोगों से भी उमीद है कि आप सोच रहे होंगे कि हाँ जीरो का सेकंड पार्ट बनना चाहिए और रिलीज हुई तो दूसरी तरफ साउथ इंडस्ट्री के सूपरस्टार धनुष की फिल्म मारी टू बॉक्स ओफिस पर तहलका मचाने के लिए आई और वही कंड के एक और सूपरस्टार यश की फिल्म KGF ने बॉक्स ओफिस पर दस्तक दी और जिसे कंड की बाहुबली के नाम से जाना जा रहा है इन तीनों फिल्मों के एक दिन रिलीज होने से फिल्म उध्योग को नुकसान के साथ-साथ फाइदा भी हुआ क्योंकि इस बार ओडियंस के पास अच्छी खासी चॉइस थी कि वो किस प्रकार की फिल्म का चुनाव करें जहां शारुक खान की फिल्म एक रोमांटिक फिल्म के साथ-साथ फुल ड्रामा फिल्म है तो वहीं KGF एक एक्शन फिल्म है और वहीं Marry 2 एक मसालेदार फिल्म है लेकिन जिसमें शोशल एलिमेंट्स का तड़का लगाया गया है और इन तीनों फिल्मों के रिलीज होने से फिल्म इंडस्ट्री को करीब 300 करोड का फाइदा हुआ है क्योंकि इन तीनों फिल्मों के सेटलाइट राइट्स और म्यूजिक राइट्स इन सारी चीजों को मिलाकर करीब फिल्म इंडस्ट्री को 300 करोड का फाइदा हो रहा है और 21 दिसमबर को एक ही दिल रिलीज होने पर करीब 100 करोड का फाइदा हुआ अगर नुकसान की बात की जाए तो नुकसान इस संधर्ब में हुआ कि हर स्टार की ओडियन्स बट गई और ओडियन्स बटने से तीनों फिल्मों को नुकसान हुआ है हालांकि ये पहला दिन रहा इसलिए ये निस्चित तोर पर नहीं कह सकते तीनों फिल्मों को कितने कितने करोड का नुकसान होगा अगर अब बात करें जीरो की तो जीरो ने रिलीज से पहले ही फिल्म का आधा दाम निकाल लिया था जी हाँ और जीरो का कुल first day collection देखा जाए तो जीरो के खाते में करीब 230 करोड के आस पास गया है और इससे ये कहा जा सकता है कि जीरो फिल्म का टोटल बजट पहले दिन ही निकल चुका है और फिल्म का सूपर इट होना तो निस्टित है क्योंकि जीरो ने इंडिया और देश विदेश को मिला कर 58 करोड का बॉक्स ओफिस कलेक्शन किया है और अगर वहीं बात की जाए साउत के बाहुबली यानि केजियेफ की तो उसने पहले दिन 15 करोड का बिजनिस किया है दोस्तों वहीं मारी टू अगर कुल मिला कर देखा जाए तो फिल्म ने 2 से 3 करोड का कलेक्शन किया है और अगर इन कलेक्शन के आकड़ों को आधार बना कर बात की जाए तो शनिवार को छुटी होने की वज़े से तीनों फिल्मों के बॉक्स ओफिस पर उच्छाल देखा जा सकता है और माउट पबलिसिटी का फाइदा भी मिल सकता है अगर दूसरे दिन के कलेक्शन की बात की जाए तो 0 करीब 30 करोड का बिजनिस कर सकती है और वहीं KGF करीब 20 करोड के आसपास पहुँच सकती है और दोस्तों वहीं मारी 2 भी करीब 5 करोड के आसपास पहुँच सकती है तो जब भी दो फिल्मे या तीन फिल्मे एक साथ रिलीज होती है तो अक्सर देखा गया है कि जब बड़े बैनर की और बड़े स्टार की फिल्मे होती है तो उनके बॉक्स ओफिस कलेक्शन में जादा कुछ खास फर्क नहीं पड़ता और दोस्तों वहीं अगर एक उधारन के तौर पर देखा जाए सनी दियोर और आमिर खान को तो इन दोनों ने काफी लंबे समय तक एक ही दिन अपनी फिल्में रिलीज की है और इसके बावजूद इनकी फिल्में हिट भी साबिक हुई है और सबसे बड़ा उधारन तो उस समय का है जब गदर और लगान रिलीज हुई और दोनों फिल्मों ने रिकोर्ड तौर बिजनिस किया और वही हम आपको बताना चाहेंगे कि शारुख खान के साथ ये पहली बार नहीं हो रहा है कि दूसरे स्टार की फिल्में उनकी फिल्मों से टकराई हैं तो एक तरह से ये कहा जा सकता है कि वो इसके आदी हो चुके हैं योगि शारुख खान एक बहुत बड़े सूपरस्टार है और इन सब चीजों से उनके स्टार्डम पर कोई असर नहीं पढ़ने वाला है अब चाहे कननड का सूपरस्टार आए या फिर साथ का सूपरस्टार और ये सब इनके सामने एक प्रकार से बच्चे ही तो हैं वो कहते हैं ना कि बाप बाप ही होता है दोस्तों वहीं KGF और मारी टू के रिलीज होने से जीरो के बॉक्स ओफिस कलेक्शन पर थोड़ा बहुत तो असर पड़ा है क्योंकि KGF और मारी टू में जो स्टार हैं उनकी खुद की फैन फॉलोईंग है और दोस्तों अगर बात करें KGF के सूपरस्टार यश्की तो आज की यूत में उनकी एक अच्छी खासी पकड़ है और वैसे भी KGF की तुलना अमेताब बच्चन की दीवार से की गई है और इस फिल्म की कहानी में वैसा फील लाने के लिए फिल्म के कथानक में और फिल्म के स्तिनेमेटोग्राफी में उस लेवल का हर एलिमेंट्स डाला गया है जिससे की फिल्म में एक न्यू फ्लेवर नज़र आए और इसलिए KGF के रिव्यू के आधार पर कहा जा सकता है कि ये फिल्म फ्लॉक्बस्टर फिट साबित होगी दोस्तो मारी टू के बारे में कुछ कहा नहीं जा सकता है वो भी एक स्लो पोईजन है और इन फिल्मों की तरह वो भी धीरे धीरे अपनी पकड़ बना ही लेगी क्योंकि धनुष का अपना फैन फॉलॉइंग है और दोस्तो ये भी कहा जा सकता है कि मारी टू और केजी एक की टकर से सीधा जीरो को फाइदा होगा क्योंकि यश और धनुष दोनों की ही फैन फॉलॉइंग साउट में जादा है लेकिन हमारे बहुआ भी इन एक्टरों से पीछे नहीं है इसलिए सारे आकड़ों के आधार पर ये कहा जा सकता है कि सीधा फाइदा शारुख खान की फिल्म जीरो को होगा और दोस्तो वहीं जीरो फिल्म को लेकर फिल्म क्रिटिक्स इसलिए नर्वस हैं क्योंकि सारके के जितने चाहने वाले हैं उतने ही दुश्मन भी है क्योंकि सोशल मीडिया पर शारुख को ट्रॉल भी किया है और इसलिए उनके शुप चिंतकों में एक तरह से भैफैल गया है कि कहीं शारुख की जीरो फ्लोप न हो जाए लेकिन ऐसा होगा नहीं सारके की जीरो फ्लोप होगी नहीं और जल्द ही बॉक्स ओफिस पर अपनी पकड़ भी बना लेगी जीरो फिल्म के हीरो शारुख खान का स्टार्डम किसी भी सूपर स्टार से कम नहीं है और इसलिए कहा जा सकता है कि बाहुबली और टाइगर जिंदा है की तरह जीरो फिल्म भी जल्द ही पॉक्स ओफिस पर स्पीड पकड़ेगी जिस प्रकार से बाहुबली टू ने स्पीड पकड़ी थी क्योंकि जीरो की कहानी में जो बहुआ सिंग है वो एक आम इंसान को रिप्रेजेंट करता है इसलिए जीरो फिल्म बहुत जल्द ही हिंदुस्तान की जन्ता के दिलों में रच और बस जाएगी और दोस्तों ये भी सच है कि शारुक खान की जीरो फिल्म पर अनुश्का की शादी का फर्फ थोड़ा बहुत तो पड़ा है क्योंकि हमारा फिल्म इंडस्ट्री आज भी पुरुषवादी मानसिक्ता का प्रतीख है जहां पर मेल एक्टर्स तो शादी कर लेते हैं लेकिन फीमेल एक्टरिस जैसे ही शादी करती हैं उनकर स्टारडम गिर जाता है जो की एक प्रकार से हिरोईन के साथ विक्टिमाइजेशन होता है और एक लंबे समय से होता आ रहा है और आज भी जारी है लेकिन दोस्तों ये जो कथित पुरुष प्रधान समाज है हमारे देश का एक कभ शिक्षित होगा और मैं तो यही कहना चाहूंगी कि हमारा देश जब तक शिक्षित नहीं हो सकता जब तक की हमारे देश की प्रती एक नारिश शिक्षित नहीं होगी और अगर हो जाएगी तो वो खुद अपने आप में इतना शक्षम होगी कि अपने अधिकारों को लेकर बोल सके और उनके लिए लड़ सके क्योंकि फिल्म इंडस्ट्री जो की हमारे समाज के एक आईने के रूप में देखी जाती है अगर वहाँ पर नारियों के साथ victimization हो सकता है तो किसी भी छेतर में हो सकता है जो की एक दम गलत है और मैं तो यही कहना चाहूंगी कि शादी करने के बाद भी जिस प्रकास से पुरुष फिल्म इंडस्ट्री में जमे रहते हैं हिरोईनों को भी जमे रहना चाहिए और तभी इस इंडस्ट्री का मिधख खटेगा और दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दे कि मौसमी चटरजी मात्र एक ऐसी हिरोईन है जो शादी के बाद इंडस्ट्री में आई और पुरुषों को भी पीछे शोर दिया 21 दिसंबर 2018 एक बहुत ही एहम दिन है फैंस के लिए क्योंकि इस दिन दो रोमांचक फिल्में रिलीज होने वाली हैं पहली बॉलिवुड के बाशा किंग खान की जीरो और दूसरी कंणर एक्टर यश की KGF चैप्टर फस्ट नमश्कार दोस्तों मैं हूँ गरिमा सिंग और आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करती हूँ हमारे चैनल बॉलिवॡ राद स्टोडियोज की एक और नई वीडियो में तो दोस्तों आये मालूम करते हैं कि इन दोनों फिल्मों के एक ही दिन रिलीज होने पर भारत के हर एक शक्स पर क्या असर पड़ेगा फिर चाहे वो किंग खान हो या फिर कंणर्ट सूपरस्टार यश या फिर आप लोग पर जी हाँ यानि की वो लोग जिनके एक्तियार के बिना फिल्म इंडस्ट्री का पर भी नहीं हिल सकता दोस्तों जीरो और केजी एफ के एक ही दिन रिलीज होने पर भारतिय फिल्म उध्योग को कितने करोड का फायदा होगा ऐसे कहीं सारे सवाल जहन में आते हैं और जहां तक कि देखा जाए अगर एक दिन में एक ही फिल्म रिलीज हो तो भारतिय फिल्म उध्योग को एक फिल्म से जितना फायदा होता है उससे जादा दो फिल्म में रिलीज होने पर होगा और जाहिर सी बात है कि अगर दो बिग बैनर फिल्म साथ में रिलीज हो रही है तो फायदा तो बेशक्त जादा ही होगा एक तरफ जीरो रेट चिलीज एंटर्टेन्मेंट की प्रोड़क्शन है तो दूसरी तरफ केजी एफ चैप्टर फरस्ट रितेश शिडवानी और फरान अक्तर की एकसल एंटर्टेन्मेंट की है वहीं दोनों मुवीज के कमाइन कलेक्शन की बात की जाए तो एक हजार करोर का मुनाफ़ा तो हो ही सकता है मगर मुद्दे की बात तो ये है कि कौन से फिल्म कितना कमाएगी अगर शारुक खान की पिछली फिल्मों की बात की जाए तो कुछ खास कमाल नहीं दिखा पाई है और उनकी कमाई भी इतनी बहतरी नहीं हुई है पिछली फिल्मे कुछ जादा खास ना जाने की वज़े से इस पार फैंस को S.R.K की जीरो से बेहद उम्मीदे हैं वहीं दूसरी और यस जो की कंड़ सुपरस्टार हैं और साउथ में बेहद प्रचलिद भी और उनका काम पिछली फिल्मों में लाजवाद साबिद भी हुआ है तो उनके फैंस को भी KGF का बेसबरी से इंतजार है बलकि अब तो आलम ये है कि नौर्थ इंडिया में भी लोगों को KFC का ट्रेलर बेहद पसंद आया है और कहीं ऐसा नहोगी S.R.K की तरफ आती हुई हवाएं यश की KGF की तरफ अपना रुक मोड लें बेशक की लोगों को Zero का उतनी ही शिदत से इंतजार है मगर कहीं न कहीं KGF का ट्रेलर Zero के ट्रेलर पर भारी पड़ता नज़र आ रहा है और इन सब से बचने के लिए Zero का जोर सोर से प्रोमोशन हो रहा है और नई नई तरकीबे निकाली जा रही है जैसे की अभी हाल ही में Making of Song मेरा नाम तू यूटूब पर लॉंच हुआ सूत्रों के मताबिक KGF पाँच अलग-अलग लेंगवेजस में रिलीज होगी जिसमें एक लेंगवेज हिंदी भी होगी अब संजीदगी यहीं आकर दस्तक दे देती है कि अगर फिल्म हिंदी में भी रिलीज होगी तो ओडियंस किस हिसाब से बढ़ जाएगी KGF कल Zero के साथ क्लैश होने पर Zero पर असर तो जरूर पड़ेगा उसमें तो कोई शक नहीं है मगर वहीं दूसरी तरफ रिते शिदवानी का कहना है कि उन्हें नहीं लगता कि यह एक क्लैश है या फिर कोई जंग है किसी स्पेस के लिए उनका मानना है कि स्पेस बहुत है रही बात 21 दिसम्बर को रिलीज करने की तो उसका एक ही कारण है कि उस दिन साथ इंडिया का एक खास फेस्टिवल है ये फिल्म साथ की चार लेंग्वेज में रिलीज होने वाली है और बेशक हिंदी में भी उनका कहना है कि नौर्थ इंटिया मार्किट में उतना नहीं जाना जितना की जीरो का मकसद है एक्सल एंटर्टेन्मेंट जो की रॉक ओन टू रहीस फुक्रे सिरीज गोर्ड जैसे फिल्मों के लिए जानी जाती है इस पार कंणड फिल्म के जीएफ के साथ आ रही है रिते शिद्वानी का कहना है कि फिल्म ने लेंग्वेज बेरियर्स को तोड़ दिया है और इसका सबसे बड़ा एक्जामपल है बाहु बली केजीएफ जो की एक पीरियड ड्रामा है कूलर गोल्ड फिट्स पर आधारित है जहां तक की फिल्म आपको इमोशनली कनेक्ट करती है तो लेंग्वेज का बेरियर तो रहे ही नहीं जाता दोस्तो केजी एफ प्रशान दील ने कलम बंद करी है और इसका निर्देशन भी उन्होंने ही किया है और दोस्तो विजय की रागंडूर इस फिल्म को प्रिड्यूस कर रहे है होम प्ले फिल्म्स के बैनर तले यश और स्रीनिधी लीड रोल में नजर आएंगे बात की जाए जीरो की तो वो एक रोमेंटिक ड्रामा है जिसको लिखा है हिमांच शर्मा ने और निर्देशन किया है आनन देल रोय ने दोस्तो इस फिल्म को प्रिड्यूस किया है कलर येलो प्रोड़क्शन एंड रेड चिलीज एंटर्टेनमेंट ने स्टार कास में हैं शारुक खान, अनुशकर शर्मा और केट्रीना कैफ दोस्तो वहीं जीरो का बज़ट 200 करोड़ से उपर का है तो वही के जीएफ का 100 करोड़ से उपर का अब सवाल ये है कि क्या शारुक खान फिर से किंग खान बनपाएंगे जंगल में लेकिन शहर तो एक ही होता है और किंग्टम में किंग भी एक ही किंग खान ने पूरी जान लगा दी है जीरो फिल्म के लिए और ये बात जाहिर भी होती है जहां सल्मान खान इश्कबाजी सोंग में स्पेशल एपिरेंस में दिखाई दिये हैं जहां तक की बात की जाए सल्मान खान की तो जहां वो पहुंच जाते हैं वहां तो फिल्म का फ्लॉप होना नामुम्किन ही है